नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। प्राइम डिबेट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव की सरगर्मियों के बीच कुछ और जानकारियां भी सामने आ रही हैं। जानकारियां है कि Akhilesh यादव आगामी 24 के चुनाव यानी 24 के आम चुनाव में इस बार Kannauj से उम्मीदवारी कर सकते हैं। ये हम नहीं बोल रहे, इनका बयान आया है, मीडिया से चलते चलते उन्होंने बयान दिया है। उन्होंने कहा अगर हम चुनाव नहीं लड़ेंगे तो क्या करेंगे, और Kannauj की सीट पर उन्होंने कहा कि हो सकता है Kannauj से लड़ जाए। हालांकि उनका ये बयान स्पष्ट रूप से ये भी नहीं कह सकते हैं कि हाँ निश्चित रूप से Kannauj से ही लड़ेंगे, क्योंकि इससे पहले भी आजमगढ़ से सांसद थे, उन सांसदी से त्यागपत्र देकर करहल से विधानसभा सीट जीतकर विधायक रहे और विपक्ष के नेता बने उत्तर प्रदेश विधानसभा में। तो कहीं यहाँ पर अब एक सक्रियता और देख रहे हैं कि बसपा सुप्रीमो मायावती भी ट्वीट के माध्यम से सक्रियता दिखा देती हैं और इस बार फिर सक्रियता दिखाई है। और सक्रियता में दिखाया है कि किस तरह से सपा, भाजपा और कांग्रेस ने अब तक केवल उत्तर प्रदेश की जनता को ठगा है। केवल बेहतर काम 2007 से 12 यानी इसकी इनकी सरकार में किए गए थे, जबकि उस समय कांग्रेस सरकार थी और तमाम बड़े प्रोजेक्ट वो कर सकती थी, पर केंद्र से क्योंकि जो कांग्रेस सरकार थी उससे सहयोग नहीं मिला। और बीजेपी तो काम ही करना नहीं चाहती है, तमाम बातें करती है, विकास की बातें करती है, निवेश की बातें करती है, पर निवेश केवल भूमि अधिग्रहण और तमाम व्यवस्थाओं के बीच सीमित रह जाता है और उसका जो वास्तविक समीक्षा है वो हो नहीं पाती। इन्वेस्टर समिट को भी उन्होंने निशाना बनाया। इसके अलावा सपा को भी उन्होंने कहा कि सपा भी बीजेपी जैसी ही है, कोई अलग नहीं, और इन्होंने भी कोई काम नहीं किया, केवल जनता को ठगने का काम इन दोनों पार्टियों ने किया है। और कांग्रेस के लिए तो उन्होंने पहले ही कह दिया कि कांग्रेस ने हमको सपोर्ट नहीं किया, सपोर्ट किया होता तो शायद गंगा एक्सप्रेस वे और जेवर एयरपोर्ट उनकी सरकार में बन गए होते, क्योंकि वो लगातार सरकार में को बेहतर करने का प्रयास कर रही थी। उनका कार्यकाल सबसे सफल कार्यकाल रहा है उत्तर प्रदेश में 2007 से 12। अब कार्यकाल सफल रहा है वो शायद बसपा सरकार जानती थी या फिर जानती है यहाँ की जनता। इसके अलावा अगर हम बात करें इन चुनावों की तो मैनपुरी और रामपुर खतौली, हालांकि 24 के चुनाव में बहुत समय नहीं है, बहुत देखा जाएगा तो केवल डेढ़ साल का कार्यकाल ही मिलेगा जो भी यहाँ पर अभी सांसद बनेगा। 5 दिसंबर को चुनाव है, 8 दिसंबर को यहाँ पर परिणाम आएंगे। पर कहीं ना कहीं ये चुनाव है मैनपुरी का लोकसभा चुनाव, मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद सीट खाली हुई थी, संवैधानिक व्यवस्था के चलते यहाँ पर सीट रिक्त होने पर चुनाव होते हैं। तो रामपुर खतौली में भी चुनाव है और तीनों चुनावों को अगर हम बात करें तो ये तीनों चुनाव में केवल और केवल प्रतिष्ठा दांव पे लगी है, प्रतिष्ठा सपा की और प्रतिष्ठा भाजपा की।
आजमगढ़ और रामपुर के लोकसभा चुनाव में जिस तरह से जीत दर्ज की, उससे भारतीय जनता पार्टी के हौसले बुलंद हैं। तो कहीं सपा को भी इस बार शिवपाल सिंह यादव यानी सपा प्रमुख और Akhilesh यादव जो कि सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनके चाचा का, और चाचा का जिस तरह से उनको यहाँ पर एक साथ मिला है, उस साथ से ये बेहतर जरूर नजर आ रहा है कि कहीं ना कहीं अब मैनपुरी की सीट पर जहाँ पर बीजेपी कह रही थी हम परचम लहराएंगे, वहाँ पर Akhilesh यादव की पत्नी डिंपल यादव की भागीदारी मजबूत हो गई। कारण कि अगर पिछले चुनाव की हम वोट की बात करें तो लगभग लगभग साठ परसेंट से ज़्यादा वोट जसवंत नगर विधानसभा से आए थे, जो कि शिवपाल सिंह यादव की वर्तमान में विधानसभा क्षेत्र है। तो कहीं ना कहीं उनका साथ में जाना यहाँ बीजेपी के लिए चुनौती और सपा के लिए एक मरहम का काम करेगा। रामपुर में क्या होगा, खतौली में क्या होगा, वो आने वाला समय बताएगा। फिलहाल Akhilesh यादव का बयान सुनते चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
जहां तक उपचुनाव की बात है, हालांकि बीजेपी ने अपना ही प्रत्याशी उतारा है जो कभी समाजवादी पार्टी का था। वो जानते हैं गिनती में कहीं स्टैंड नहीं कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं साजिश और षड्यंत्र भी हो सकता है। मैनपुरी ने पहले भी देखा एक बार जब चुनाव हुआ था तो कई बार लोगों को वोट डालना पड़ा था और इलेक्शन कमीशन ने भी ऐसी सख्ती की थी कि वोट पड़ ना पाए। इसलिए मुझे उम्मीद है कि जहां हमारा संगठन मदद कर रहा है, हमारी पार्टी के नेता लगे हुए हैं, कार्यकर्ता हैं, वहीं अगर आप लोग भी हमारा सहयोग कर देंगे तो कहीं कोई घबराने की जरूरत नहीं होगी। सबसे बड़ी जीत होगी।
तो चूंकि महत्वपूर्ण मुद्दा है और एक महत्वपूर्ण मुद्दा ये भी है कि चुनाव आने वाले हैं और चुनाव आने के बीच में भी एक महत्वपूर्ण पहलू ये है कि इन्वेस्टर समिट भी होने वाली है 10 से 12 फरवरी के बीच में, और 10 से 12 फरवरी के बीच में समिट होगी। समिट में क्या बेहतर होगा, 10 लाख करोड़ का लक्ष्य रखा गया है। इस लक्ष्य के साथ उत्तर प्रदेश को आने वाले समय में 8 ट्रिलियन इकोनॉमी का सपना भी भारतीय जनता पार्टी की योगी सरकार ने बताया है। समिट भी होगी और बड़े-बड़े यहाँ पर निवेश भी होंगे और उत्तर प्रदेश में औद्योगिक क्रांति आएगी, जिसको क्रांति को लाने के लिए ये भी कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री समेत दोनों डिप्टी सीएम और मुख्यमंत्री स्वयं विदेश दौरे पर जाएंगे और वहाँ निवेशकों को उत्तर प्रदेश में निवेश करने के लिए आमंत्रित करेंगे। बाकायदा इसके लिए एक पटकथा तैयार हुई, रणनीति के तहत काम होगा। पर वहीं विपक्ष का कहना है कि इन्वेस्टर समिट की जो पुरानी इन्वेस्टर समिट दो हुई है, उनके आंकड़े क्या है, कितना बेहतर हुआ है, ये जनता भी जानती है और, और यहाँ के लोग भी जानते हैं। पर महत्वपूर्ण सबसे यहाँ पर एक बात है कि Nikaaye Chunav भी आने वाले हैं, Nikaaye Chunav, उपचुनाव और आने वाला 2024 के चुनाव, ये तीन चुनाव है जरूर है, पर तीन चुनाव में अंतर बहुत समय का नहीं है।
क्योंकि अभी जैसे ही उपचुनाव खत्म होंगे उसके बाद आपका Nikaaye Chunav शुरू हो जाएगा और Nikaaye Chunav शुरू होने के बाद सबसे महत्वपूर्ण 24 का चुनाव, और तैयारियां इसीलिए बेहतर आ रही है कि अगर हम बेहतर करेंगे, निवेश का बेहतर योगी मॉडल पेश करेंगे, अगर हम सही रणनीति बनाएंगे तो जनता निश्चित रूप से हमको फिर जनाधार देगी। पर जनाधार के लिए केवल केवल ट्वीट की राजनीति ही पर्याप्त नहीं होती है। अगर वास्तव में जनाधार लाना है, अगर वास्तव में कुछ प्लान करना है या वास्तव में सत्ता की कुर्सी पे आसीन होना है, तो इसके लिए ज़रूरी है धरातली संघर्ष, क्योंकि जनता के मुद्दों पर अब संघर्ष होना बंद हो गया है। शायद अब संघर्ष केवल सोशल मीडिया के माध्यम से ही नजर आता है और ये हम लगातार देख रहे हैं। ये बात आज की नहीं है, ये काफ़ी समय से हम देख रहे हैं। और विधानसभा चुनाव के बाद जैसे ही परिणाम आए थे 10 मार्च 2022 को, उसके बाद से ये सियासत का एक दृष्टिकोण हो गया है कि सत्ता पक्ष यहाँ पर काम करता नजर आ रहा है तो विपक्ष यहाँ पर केवल सोशल मीडिया के माध्यम से अपनी चुनौती पेश कर रहा है। अब सोशल मीडिया की चुनौती सोशल मीडिया पर ही रहेगी, उसका खासा असर तो होने वाला नहीं है। और यही परिणाम आने वाले समय में हमने देखा कि गोला गोकर्णनाथ भी यहाँ पर सपा के हाथ से निकल गई और इसके साथ ही गढ़ माने जाले रामपुर के लोकसभा चुनाव और आजमगढ़ के लोकसभा चुनाव। आजमगढ़ जहाँ से 2022 में सपा को 10 सीटों पर जीत मिली थी, यानी भाजपा का क्लीन स्वीप हुआ था। उसी क्लीन स्वीप होने के बीच यहाँ पर हमने देखने वाली बात देखी कि यहाँ पर 10 विधानसभा सीट पे जीत और लोकसभा सीट पे हार। दिनेश लाल यादव निरहुआ जीत गए और स्पष्ट कर दिया कि जहां रणनीति होती है, जहां मेहनत होती है, जहां संगठन की व्यवस्थाएं होती है, जहां कार्यकर्ता का रोल होता है, जहां बूथ का संगठन मजबूत होता है, वहां जीत केवल और केवल होती है उस पार्टी की जो मेहनत करती है। समय गया और अब समय आया है संघर्ष का। संघर्ष उपचुनाव में, संघर्ष Nikaaye Chunav में और संघर्ष 2024 के चुनाव में। मेहमान कुछ ही समय में हमसे जुड़ने वाले हैं, आपको सबको रूबरू करा दूं। पर यहाँ पर जो चर्चा है बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस चर्चा के माध्यम से तमाम चीज़ें साफ होने वाली हैं कि आने वाले समय में, आने वाले उपचुनावों में, आने वाले निकाय चुनावों में और 24 के चुनावों में किस तरह से बेहतर व्यवस्था होगी। बसपा भी ट्वीट के माध्यम से चुनावी समर में कूद गई है। बसपा को यहाँ सपा और भाजपा किस तरीके से देखेंगे, कांग्रेस को किस तरीके से देखेंगे, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। और यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है कि बीजेपी जो कि हर सीट को महत्वपूर्ण समझते हुए पूरी शिद्दत के साथ, पूरी जद्दोजहद के साथ चुनाव में उतरती है, वो बात स्पष्ट बताती है कि कोई भी चुनाव अब सपा के लिए आसान नहीं रहने वाला है। चाहे वो मुलायम सिंह यादव की रिक्त हुई सीट हो, चाहे रामपुर हो और चाहे खतौली हो, बेहतर वही होगा जहां पर प्रयास करेंगे, बेहतर वही होगा जहां चीजें होंगी और बेहतर वही होगा जहां पर संघर्ष होगा। संघर्ष की घड़ी आ गई है, पहले उपचुनाव, फिर Nikaaye Chunav, फिर चौबीस चुनाव। और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, जिस तरह से इन्वेस्टर समिट होने वाली है, तो कहीं ना कहीं अब कुछ उम्मीद जनता को भी है, कुछ उम्मीद सत्ता पक्ष को भी है, तो कुछ आरोप प्रत्यारोप करने की उम्मीद विपक्ष को भी रहेगी, क्योंकि विपक्ष का एक ही काम हमेशा से रहता है। और विपक्ष इस बार मजबूत होकर सत्रह की स्थिति नहीं है, तो सैंतालीस थी, इस बार एक सौ ग्यारह है। मजबूत विपक्ष से जनता ने प्रदान किया है, सरकार बनाते बनाते सरकार बनाते रह गए और विपक्ष की भूमिका में आए हैं। अब भूमिका यहाँ पर Akhilesh यादव को दिखानी होगी, क्योंकि और साथी तो उनके चले गए हैं छोड़कर, क्योंकि कहा जाता है कि सलाह बहुत देते थे और जहाँ सलाह देते हैं वहाँ पर रिश्ते नहीं चल पाते, और सलाह के चलते यहाँ पर हम चीज़ें देख रहे हैं कि जिस तरह से यहाँ पर व्यवस्थाएं खराब हुई हैं और व्यवस्थाओं के चलते यहाँ पर अब वो स्थिति नहीं बन रही है कि आने वाले समय में बहुत परिवर्तन होगा। फिलहाल इस चुनाव में जिस तरह से मैनपुरी, रामपुर, खतौली तीनों चुनाव महत्वपूर्ण है, प्रतिष्ठा दांव पे लगी है, इसके बाद Nikaaye Chunav आने वाले हैं और इसके साथ साथ चौबीस के चुनाव में भी एक बात और स्पष्ट हो जाएगी कि अगर आप लगातार काम करेंगे, अगर आपका संगठन बूथ स्तर तक मजबूत है, अगर आपकी रणनीति बेहतर है, तो मेरे ख्याल से परिवर्तन होते रहेंगे। और पहले भी मिथक टूटे और हो सकता है कि चौबीस और Nikaaye Chunav में मिथक टूटे। हमारे साथ मेहमान जुड़ चुके हैं, आपको रूबरू करा दूं। हमारे साथ शमसी आजाद भाई प्रवक्ता भाजपा से अपना पक्ष रखेंगे, नेता सपा के रूप में मिशन भाई अपना पक्ष रखेंगे, राजनीतिक विशेषज्ञ के रूप में अजय कुमार श्रीवास्तव भाई अपना पक्ष रखेंगे और प्रवक्ता आपके रूप में सैयद मोहम्मद तकी भाई अपना पक्ष रखेंगे। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पर जो पहला हमारा सवाल रहेगा वो नेता सपा से रहेगा। मिशन भाई, Akhilesh जी बोले हैं कि हो सकता है Kannauj से चुनाव लड़ जाएं, सरगर्मी हुई है, बयान उनका आया है, ठीक है, अभी तो आजमगढ़ छोड़ के करहल चले गए थे, अब करहल से Kannauj जाएंगे, ठीक है, उनका विचार है, कभी सांसद कभी विधायक, पर चुनाव तो उन्होंने कहा भी है कि चुनाव लड़ना जरूरी है, हमारा काम ही चुनाव लड़ना है, ठीक है, लड़ते रहेंगे। पर यहाँ मैनपुरी और खतौली रामपुर में जिस तरह से प्रतिष्ठा दांव पर लगी है उसको कैसे देखेंगे? हालांकि शिवपाल चाचा का साथ तो मिल गया है और पिछली बार भी जसवंत नगर की महत्वपूर्ण भूमिका थी और जसवंत नगर तो उनके साथ जाएगा ही जाएगा, तो मुश्किल जीत इस यहाँ पक्की है, भाजपा को इस बार कुछ परिवर्तन की उम्मीद नहीं रहेगी। कैसे देखते हैं आप?
देखिए गौरव जी, ये तो मुझे अभी पता लगा है, अभी मुझे इसकी जानकारी नहीं है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने भी क्या बयान दिया है। मैं अभी पहुंचा हूं तो आप ऐसा बता रहे हैं।
चलते चलते बयान दिया। जी जी।
तो जो भी बयान दिया है उन्होंने सोच समझ करके दिया होगा। वो परिपक्व नेता हैं और राष्ट्र नेतृत्व देख रहे हैं।
जी
जाहिर सी बात है कि जो भी उनका बयान होता है वो बयान और पार्टियों की तरह हवा हवाई नहीं होता है।
जी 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 जी।
और रही बात चाचा और भतीजे की, तो चाचा और भतीजे में हमेशा सम्मान रहा और कभी लड़ाई नहीं रही। हाँ, कुछ राजनीतिक पार्टियाँ ज़रूर चाहती थी दरार डल जाए और फूट डालने का काम करती थी और दूर से देख करके आनंद लेती थी।
अच्छा। अच्छा।
हालाँकि उनके उस चीज़ पर पानी फिर गया और उनको बड़ा अफसोस भी होगा इस बात का कि जिस चीज़ के लिए हम लोगों ने इतनी आग सुलगाई, इतना मीडिया से चाचा और भतीजे के लिए, वो तो जिनको मैं कह रहा हूँ वो तो समझ रहे होंगे, पानी नशेब में ही चला जाएगा, उसको एनालिसिस करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। जी। किसने आग सुलवाई है मिसम भाई? किसने आग सुलवाई? अच्छा। अच्छा। लड़ाई है तो मिसम भाई लड़ाई तो साथ में क्यों कर रहे हैं? घर में करें, घर की बात है तो फिर।
नहीं नहीं, लड़ाई थी ही नहीं, लड़ाई तो एक आदमी की वैचारिक राजनीतिक कोई मतभेद रहता है।
अच्छा मतभेद थे। अच्छा।
ज़रूरी नहीं है कि जो बात घर परिवार में कोई एक सदस्य करे तो उसको सब माने।
हाँ। अच्छा।
वो एक अलग की बात है कि कहीं ना कहीं कोई बात अपने वैचारिक मतभेद किसी बात को लेकर के नेता शिवपाल जी की जिनका सम्मान हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष भी कहते करते हैं, उन्होंने अपनी एक नहीं नहीं करते हैं करते हैं, करते थे और करते हैं, करते रहेंगे।
करते थे। अब अब करने लगे, दोबारा करने लगे। जी। अच्छा।
और वो अपने बयान में कह भी चुके हैं कि हमारे यहाँ हमारे बड़ों का सम्मान किया जाता है, हमारे बड़ों का अस्थि कलश घुमा करके राजनीति नहीं की जाती है।
अच्छा, ठीक है।
हम अस्थि कलश घुमा के राजनीति नहीं करते हैं, हम बड़ों का सम्मान करते हैं क्योंकि हमारे आदर्शों में ये चीज़ सिखाई गई है।
अच्छा। हम्म।
बचपन से घुट्टी पिलाने के साथ साथ हमको तमीज़ और तहजीब भी सिखाई गई है और उसी तमीज़ और तहजीब और सम्मान का ये परिणाम है कि आपने देखा कि आकर के शिवपाल जी ने अपनी उस वैचारिक और उस पारिवारिक जिसको आप कह सकते हैं कि सम्मान को नहीं भूले, आते ही उन्होंने चाचा शिवपाल जी के पैर छुए और उनको सम्मान दिया।
अच्छा। एक सीट दे दी तभी चाचा को। जी। जी। हम्म। हम्म।
हालाँकि ये मीडिया ने दिखाया क्योंकि स्टेज पर था, हमारे यहाँ दिखा करके देखिए एक बात समझ लीजिए, हमारे यहाँ मीडिया के सामने ना तो किसी भगवान की ईश्वर की आराधना की जाती है, ना मीडिया को साथ ले जा करके कहीं मंदिर मस्जिद घुमा जाता है।
ये सम्मान ज़रूरत का था कि अपनेपन का था? जी। जी। अच्छा। किसके लिए कह रहा है मिसम भाई ये?
वो मैं जहाँ कह रहा हूँ वो आप समझ रहे होंगे और जनता समझ रही है, कहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डर ये भी लगता है कि जब आदमी बहुत ताकत में होता है तो अहंकार में आ जाता है और अहंकार जो होता है वो मुझे लगता है सेहत के लिए ठीक नहीं होता है, इसलिए नाम लेने से उबाल आएगा और हो सकता हो मुकदमे लिखा दिए जाते हैं सरकार के अंदर।
अच्छा। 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 हाँ।
सच बोलने ही की तो मनादी है।
अच्छा।
जो विपक्ष है, विपक्ष को जो एक पावर दी जाती है कि विपक्ष अपनी बात रख सकता है, लोकतंत्र की कुछ मूलभूत कुछ सुविधाएँ होती हैं कि जहाँ पर आप अपनी बात रख सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर आज की डेट में एक तानाशाही रवैया अपना दिया गया है।
हम्म।
सच बोलने वाले को जेल भेज दिया जाता है या सच बोलने वालों के ऊपर मुकदमे लगा दिए जाते हैं।
तो आप झूठ बोल रहे हैं क्या?
नहीं, मैं तो सच बोल रहा हूँ और मैं सच बोलता रहूँगा, मैं नहीं डरता हूँ, मगर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो मीडिया ने वहाँ पर पैर छूते दिखाया, इसका मतलब ये नहीं था कि कभी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी शिवपाल जी का पैर ही नहीं छूते थे।
अच्छा। अच्छा। हम्म। अच्छा।
वो तो इत्तेफाक से था कि उस दिन स्टेज पर पैर छुआ तो मीडिया ने देख लिया, जो कि मीडिया चाहती थी ये।
अच्छा।
और हाँ
मीना बहुत को मीना मीना तो ये भी देखा बस में जो है उस पर बैठे हैं गद्दी पे किनारे हत्ते पे ये भी देखा मीडिया ने।
देखिए ऐसा है, आपको, आप, आप, आपके भी घर में अगर बच्चा होगा, और मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को छोड़ करके हर परिवार में हर नेता के बच्चे बूढ़े जवान हैं और एक भरा परिवार है जो कि बीजेपी में नहीं है, तो हम लोग भी प्यार में उत्साहित हो करके अपने बच्चों को कंधे पे बिठा लेते हैं।
हाँ। हाँ। अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो कंधे पे बिठा लेने का मतलब ये नहीं है कि आपने जो है वो उसको किसी और तरह से परिभाषित करने लग गए।
अच्छा। अच्छा।
हम कंधे पर बिठाते हैं प्यार में, उत्साह में। तो जब भतीजा और बच्चा बड़ा हो जाता है तो बड़े क्या करते हैं ना, अपनी सीट छूट करके बच्चों को स्थान पर बैठाते हैं, ताकि बड़े के होते हुए बच्चों को किसी प्रकार की असुविधाएं ना हो, असुविधाएं ना हो।
हाँ। अच्छा अच्छा। अब तो अब तो समझी भाई बताएँगे इसमें कहा हत्ता बड़ा था कि सीट बड़ी थी। जी ठीक है।
और रही बात कुर्सी की, तो देखिए जब कभी हम बात करते हैं आपस में बैठ करके तो फिर हम पर परिवार वाद का आरोप लगा दिया जाता है, और जब हम किसी बात पर ले करके कोई स्थान, कोई नियुक्ति, कोई नेता, कोई सीट का चयन करते हैं, तब हमारे ऊपर इसी तरह से आरोप लगाया जाता है कि ये आपस में लड़ रहे हैं।
जी। अच्छा। जी। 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 ठीक।
तो इसका कोई इलाज नहीं है।
एक हो गए आप यहाँ लाभ मिलेगा सपा को।
आपकी जैसी दृष्टि है वैसा आपका मन है, और जैसा मन है वैसी नीति है, वैसी नीयत है।
अच्छा। तो अभी मिथुन भाई बीजेपी की चुनौती बन गई है फिर मैनपुरी?
नहीं, मैनपुरी कोई मतलब ही नहीं उठता है, वो नेताजी की ट्रेडिशनल सीट है, उसमें कोई मतलब नहीं।
अच्छा वहीं जाएगी।
मगर हाँ, ये बात सच है कि जो बीजेपी नेताजी की बातों की गाथा कर रही थी अभी कुछ दिन पहले, और वही अब उसी सीट से नेताजी के खिलाफ चुनाव प्रचार में एक प्रत्याशी को उतार दिया, तो उसमें ये जाहिर होता है कि उनको महापुरुषों से कोई मतलब नहीं है।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
भारतीय जनता पार्टी के लिए सिर्फ चुनावी मुद्दा है।
अच्छा ठीक।
और आप यकीन जानिए, अगर प्रदेश में, देश में चुनाव खत्म कर दिए जाए तो लोकतंत्र भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि जब तलक के चुनाव है तब तक के बीजेपी को लोकतंत्र की याद आती है, और चुनाव खत्म होने के बाद ये सब भूल जाते हैं।
जी। बिल्कुल। अच्छा। अच्छा।
कभी आप देखिए कि मैंने अभी देखा कि इनकी दोगली नीति आप देखिए, मैं, मैं जो कह रहा हूं मैं साक्ष्यों के आधार पर कह रहा हूं।
अच्छा। हम्म। ठीक है।
आप इनकी दोगली नीति देखिए कि अभी इससे पहले ये हाय हुल्ला कर रहे थे कि जनसंख्या को नियंत्रण में किया जाए, तमाम आवाजें उठा रहे थे, और रिंकिया के पापा पिता बनने जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये बताइए कि इसमें जो है वो इसमें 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 नहीं नहीं हमें हमें दिक्कत नहीं है।
तो आपको क्या दिक्कत है? अरे आपको क्या दिक्कत है? हाँ।
हमारा कहने का मतलब यह है कि जनसंख्या पर कंट्रोल एक तरफ करने के लिए रिंकिया के पापा आफत मचा देते हैं, और एक तरफ बढ़िया बधाई हो उनको, हम तो चाहते ही हैं कि आप में सामर्थ्य।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
हो आप दस बच्चे पैदा करें, अगर आप उनका पालन पोषण कर सकते हैं तो क्या बुराई है इसमें?
ठीक है। जी। ठीक है।
अच्छी बात है। अगर आपके दस बच्चे दसों इंजीनियर, दसों डॉक्टर, दसों आईएएस हो गए तो इसमें तो देश तरक्की करेगा ना।
हम्म। तीस हो गए तो। ये तो तीस बच्चे हो गए, तीस बच्चे हो गए मीसम भाई।
नहीं नहीं, वो मैं वही कह रहा हूँ, मैं बात कह रहा हूँ कि सामर्थ्य होना चाहिए।
अच्छा सामर्थ्य बहुत जिसका जितना हो। ठीक है।
है, कौरवों के सौ पुत्र थे तो कौरव भारी थोड़ी थे, किसी की रोटी मांगने किसी के दरवाजे थोड़ी जाते थे, अपनी रोटी खाते थे, अपना जीवन यापन करते थे।
अच्छा। ठीक है।
तो ये तो सामर्थ्य की बात है।
चल ठीक है ठीक है।
जी।
शमसी भाई क्या कहना है भाई यहाँ पर क्या फ़ोटो खिंचाते हैं और यहाँ पर रिंकिया के पापा जो है दोबारा पापा बनने वाले हैं। क्या तरीका है भाई और क्या दिक्कत है इनको भाई?
आपका बहुत बहुत धन्यवाद गौरव जी और आपके चैनल का आज के इस मुद्दे में, इस डिबेट में हम लोगों को अपना मेहमान बनाने के लिए और अपने अपने पार्टी की नीतियों को रखने के लिए।
जी। जी। जी।
मीसम भाई हमारे बड़े भाई हैं आ, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने कहा कि फ़ोटो नहीं खिंचाना चाहिए, विधानसभा का वो सत्र भूल गए कि जब शिवपाल जी आते हैं तो अखिलेश यादव उठकर खड़े भी नहीं होते हैं।
जी। हम्म। हम्म। हाँ।
और बाकायदा शिवपाल जी ने क्या क्या कहा वो सबके सामने है। इनकी याददाश्त, इनकी नहीं, इनकी याददाश्त अगर ये भूल जाते हो तो कोई बात नहीं है, सारे समाज में है।
अभी निधन के बाद तमाम कुछ कहे हैं जी। हाँ।
और सोशल मीडिया आज एक ऐसा माध्यम है कि आप अगर गूगल पे डालेंगे विधानसभा की कार्रवाई शिवपाल यादव जी का बयान तो पूरा वीडियो आपको चल कर आएगा।
हाँ। सब देख जाएँगे। जी बिल्कुल।
संस्कार की बात करते हैं तो अखिलेश यादव ने किस तरीके से, किस संस्कार में, किस भाषा में सदन में बात किया है वो पूरे हिंदुस्तान ने नहीं बल्कि पूरी दुनिया ने देखा और किस कितना उनको अपनी बातों पर पछतावा हुआ।
जी। जी।
और उसके बाद संस्कार की बात करते हैं तो आपको ये भी याद होगा जब शिवपाल यादव जी का इनसे विवाद हुआ था तो किस तरीके से मंच पर ये पिताजी के सामने इन्होंने धक्का दिया, माइक छीना, क्या क्या हुआ, सब कुछ सबको पता है। तो ऐसे लोग जब संस्कार की बात करते हैं, ऐसी पार्टी जब संस्कार की बात करती है तो बड़ी शर्म आती है और हंसी भी आती है कि वो पार्टी जिसके पास संस्कार नाम की चीज़ ही ख़त्म हो गई हो, जो अहंकार में चल रहा हो और अपने पिताजी की विरासत को धीरे धीरे ख़त्म करने पर उतारू है।
जी। हम्म। हम्म। हाँ। अच्छा।
अखिलेश यादव जी में सबसे बड़ी बात यह है कि अपने आगे वो किसी को समझते ही नहीं। और यही बात है कि जब उन्होंने देखा कि शिवपाल यादव जी का कद बढ़ रहा है तो शिवपाल यादव जी को किनारे लगाया।
अच्छा। अच्छा।
अब उनकी मजबूरी ये है, और जाते जाते मुलायम सिंह यादव ने पारिवारिक मैटर था, क्या कहा क्या नहीं कहा, और शिवपाल यादव जी उनके साथ आए हैं, लेकिन अभी तक शिवपाल यादव जी ने अपनी पार्टी को ख़त्म करने का ऐसा कहीं पर भी ऐलान नहीं किया कि हमारी पार्टी ख़त्म हो गई है, मैं पूरी तरीके से समाजवादी पार्टी में आ गया हूँ।
अच्छा। हम्म। जी। बिल्कुल। जी।
अब रह जाती बात कि इन्होंने एक और अंदरूनी खाने से खबर ये है कि इन्होंने एक और उनको जो है तो तोता थमाया है कि मैं आपको 2024 के बाद मैं Kannauj से चुनाव लड़ूंगा और आपको विपक्ष का नेता बना दूंगा।
जी। हम्म। हाँ।
तो वो भी बहुत दिन दूर नहीं है कि जब 2024 का चुनाव आएगा, हालांकि तब तक देखने का वक्त नहीं मिलेगा।
तोता पकड़ा दिया समझ तोता कैसे पकड़ा दिया ये?
तोता शिवपाल यादव जी को पकड़ा दिया कि मैं आपको विपक्ष का नेता बना दूंगा और मैं सांसद बन जाऊंगा Kannauj से।
अच्छा।
दोनों चीज़ें नामुमकिन है।
हाँ।
और उसके बाद आप देखिए, अभी वो वक्त बहुत दूर है, कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि शिवपाल यादव जी और अखिलेश यादव जी सिर्फ और सिर्फ ये जो उपचुनाव हो रहा है यहीं तक इनका, सिर्फ और सिर्फ यहीं तक इनका गठबंधन है, क्योंकि शिवपाल यादव जी सम्मान के आगे किसी से समझौता नहीं करते, ये सबको पता है।
हम्म। फिर लड़ाई हो जाएगी। हम्म। अच्छा।
और इसी वजह से उन्होंने अभी जो है ये कहते हैं कि जो है लाश पर राजनीति नहीं की जाती।
जी। जी।
आज समाजवादी पार्टी के नेता अगर जनता के बीच में जा रहे हैं तो कहीं पर भी आपने देखा कि जी Akhilesh यादव ने कहीं पर जो है विकास की बात की हो कि हमने 2012 से 2017 तक विकास की नदी बहा दी थी, मैनपुरी में चौदह चौदह पुल बना दिए थे, इस पर इस पर हम कोट दो, बारह कारखाने लगा दिए थे, इस पर हम कोट दो, कहीं पर भी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जहाँ भी जा रहे हैं हाथ जोड़कर और झोली फैलाकर उनकी पत्नी जो है सिर्फ यही कह रही हैं कि मुलायम सिंह यादव जी के नाम पर हम कोट दीजिए, मुलायम सिंह यादव जी के नाम पर हम कोट दीजिए, मुलायम सिंह यादव जी के नाम पर हम कोट दिए।
हम्म। अच्छा।
और परिवारवाद की बात फिर वही आती है कि वहाँ की जनता ही आज कह रही है, आज वहीं इनकी पार्टी के लोग बागी बनकर भारतीय जनता पार्टी से प्रत्याशी क्यों बन रहे भाई?
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
अगर आपको परिवार ही की बात ना आती तो आपने फिर एक बार डिम्पल यादव जी के ऊपर जो है भरोसा जताया, तो इसका मतलब है कि आप, अरे बहू है तो भाई कार्यकर्ताओं को भी तो मौका दिया जाता है, कार्यकर्ताओं को दिखाना चाहिए ना कि भाई मुलायम सिंह की सियासत थी, मुलायम सिंह की गद्दी थी, मुलायम सिंह की मेहनत थी, हम देखिए छोटे से कार्यकर्ताओं को मौका दे रहे हैं।
अरे बहू है उनकी भाई तो बना रही अच्छा। अच्छा।
हमने तो दो जगह का चुनाव जिस तरीके से जीता है, रामपुर और आजमगढ़, ये भी विरासत थी समाजवादी पार्टी की, ये भी बहुत मजबूत किला था, ये भी बहुत उम्मीदें थी इनको कि हम जीतेंगे, लेकिन एक छोटे से कार्यकर्ता ने, दिनेश राज यादव ने और लोधी जी ने किस तरीके से आजम खां के गढ़ में और वहाँ पर जो धर्मेंद्र यादव को किस तरीके से हराकर भारतीय जनता पार्टी का किस तरीके से कमल खिलाया है, ये पूरी दुनिया ने देखा।
हम्म। अच्छा। बिल्कुल थी। बिल्कुल थी। ठीक।
और हम इसके पहले नेताजी का सम्मान हम करते थे, समाजवादी पार्टी के लोग भले नहीं करते थे, लेकिन जब तक मुलायम सिंह यादव जिंदा थे तब तक भारतीय जनता पार्टी वहां फुल फॉर्म में कभी चुनाव नहीं लड़ी।
जी। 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 बिल्कुल। जी।
ये सिर्फ और सिर्फ उनके सम्मान में था, न कभी कोई वहां पे स्टार प्रचारक गया, न कभी मोदी जी ने कोई रैली की, न कभी योगी जी ने कोई रैली की।
जी। बिल्कुल देखा है सबने।
तो इस तरीके का बयान हमारे डिप्टी सीएम ने भी दिया है कि हम उनके सम्मान में हमेशा उनका सम्मान करते थे, क्योंकि नेताजी थे वो।
हम्म।
लेकिन आज उनकी लाश पर, आज उनके मरने पर किस तरीके से समाजवादी पार्टी उनके उनकी राजनीति को बिल्कुल ख़त्म करने पर उतारू, बड़ा अफसोस आता है कि कभी समाजवादी पार्टी हुआ करती, लेकिन आज अखिलेशवादी लोग हैं, युवा हैं, नौजवान हैं जो उनके साथ जुटे हुए हैं, वो भी आहिस्ता आहिस्ता।
ये क्यों कह रहा Akhilesh हो समाजवादी बोलिए आप अखिलेशवादी क्यों बोल रहे
नहीं, अखिलेशवादी समाजवादी पार्टी तो अब रही नहीं गई। समाजवादी पार्टी हुआ करती थी जब जनेश्वर मिश्रा रहा करते थे, जब शिवपाल यादव जी रहा करते थे, जब मुलायम सिंह यादव रहा करते थे, तो उनके मार्गदर्शन पे चलती थी।
ये कैसा बयान है समझे भाई? अच्छा। अच्छा।
अब कोई ऐसी बात नहीं, अब सिर्फ और सिर्फ मीसम भाई बैठे हुए, बता दे भाई कि कोई बड़े दस नेताओं का नाम बता दे भाई।
हम्म।
क्यों? क्योंकि अब जो है किसी नेता का नाम Akhilesh यादव के आगे आता ही नहीं है, इसलिए अब सिर्फ और सिर्फ अखिलेशवादी पार्टी है।
अच्छा ठीक।
और अब भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से आश्वस्त है।
ठीक ठीक। जी।
भारतीय जनता पार्टी ने वहाँ पर जो काम किया, जो वहाँ के नेता हैं, हमने उन्हीं के बीच का प्रत्याशी बनाकर जनता के बीच में भेजा है कि अगर आप मैनपुरी का विकास चाहते हो और वहाँ की जनता भी चाहती है परिवर्तन, तो इस बार परिवर्तन ज़रूर होगा।
जी। हम्म।
सर
ठीक है। तकी भाई भाई आप तो अभी मसाज में और सलाद में ही उलझे हुए हैं, क्या कहें, खैर वही निपटाते रहिए, तो चलता रहेगा मामला। पर तकी भाई यहाँ पर भाई चुनाव में तो नहीं लड़ रहे हैं, उपचुनाव में तो आप बाहर हैं, बागोबर दे दिया इंटर लूप से, Nikaaye Chunav तो आ गए हैं और बसपा भी इसमें सक्रिय हो गई है, और आप भी बड़े दावे कर रहे हैं कि इस बार विधानसभा जैसा परिणाम नहीं आएगा, और पिछली बार सत्रह के जो चुनाव थे उसमें आपको ठीक ठाक सफलता मिली थी, इस बार परचम बेहतर होगा, और दस दिन में आपके कार्यकर्ता के आठ सौ सम्मेलन भी हो रहे हैं।
और किस तरह चुनौती बनेंगे सपा भाजपा के लिए?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में पिछले दस सालों में और लगातार नगर निगम में कई जगह मैंने देखा भारतीय जनता पार्टी कई सालों से है।
अच्छा।
लखनऊ के जो मेयर है, आवाज आ रही है आपको मेरी?
बिल्कुल आ रही, बोलिए।
लखनऊ में जो मेयर है पिछले सत्ताईस सालों से वो भारतीय जनता पार्टी के हैं। कई जगह सांसद भारतीय जनता पार्टी के कई बार सात सात बार चुने गए हैं, लेकिन लखनऊ नगर निगम का हाल और सारे नगर निगम का हाल बहुत बुरा है।
जी। अच्छा।
अभी जो आपके शमसी आजाद साहब बोल रहे थे, मुझे लग रहा था वो अपनी पार्टी के बारे में ज्यादा बोल रहे हैं, समाजवादी पार्टी के बारे में ज्यादा कम बोल रहे हैं, और शिवपाल यादव के ज्यादा प्रवक्ता हैं, वो अपनी बातों को नहीं बता पा रहे हैं।
हम्म। अच्छा। अच्छा। अच्छा।
ये जो कह रहे हैं कि Akhilesh Akhilesh यादव का बात चल रहा है, तो इनके यहाँ भी तो मोदी वादी चल रहा है, मोदी के अलावा कौन नेता आ गया इनके यहाँ? जो मोदी जी चाहते हैं वो करते हैं, किसी की सुनते नहीं।
अच्छा। योगी नहीं है क्या? अरे योगी नहीं है क्या?
सेम जो इनके हाल अभी सब सब वही बता रहे, बयान कर रहे थे, तो ये मुझे लगता है ये अपने हाल ज्यादा बता रहे हैं, समाजवादी पार्टी के हाल कम बता रहे हैं।
अच्छा। तो आपके यहाँ भी तो दो ही तीन नेता है, आपके कौन बड़े बड़े नाम है? अगर अगर उत्तर प्रदेश में संजय सिंह के अलावा कौन सा नाम है बताइए आप?
दो नेता के बाद तीसरा नाम ही नहीं।
और दिल्ली में केजरीवाल के अलावा कौन सा नाम है बताइए?
हमारे पचासों नाम है संजय सिंह के अलावा, बहुत से नाम है हमारे संजय सिंह, संजय सिंह के अलावा है सभाजीत सिंह है, ये हमारे नीलम यादव है, हमारे शबीरम शबरेज है, हमारे हमारे
अपने नाम भी बता दीजिए। अरे ऐसे तो ऐसे लिस्ट बहुत बड़ी है तकी भाई, धरातल पे कौन दिखता है?
तो, तो आप अगर आप सुनने सरासर सब लोग हैं, पूरी टीम है, लाखों कार्यकर्ता सुबह शाम दिन रात मेहनत कर रहे हैं आम आदमी पार्टी के अंदर, हर जगह, हर नगर निगम, हर गांव में, हर पटंडी में आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता इस बार लखनऊ में है और पूरे उत्तर प्रदेश में है।
संजय सिंह को लोग जानते हैं, जानते संजय सिंह है भाई। अच्छा।
अब आप देखना, मीडिया देखना कम लोगों को चाहती है, आप देखना कम लोगों को चाहते हैं, तो आपको कम लोग दिखते हैं।
जी। भाई हम तो देख ही रहे हैं, हम तो दिखाते दिखाते ऐसे ही क्यों कर रहे भाई?
आप चलिए मेरे साथ, आप चलिए बोले लखनऊ, आप मेरे साथ उत्तर प्रदेश, आप उत्तर प्रदेश में, आप उत्तर प्रदेश चलिए मेरे साथ।
मैं मीडिया पे क्यों आरोप लगा लेते तकी भाई? ये बात तो गलत है भाई। मीडिया दिखाए तो आफत, ना दिखाए तो आफत। अब दिखा रही है वहां पर मसाज दिखा रही है, सलाद खा दिखा रही है तो भी दिक्कत है, और ना दिखाए तो भी दिक्कत है।
देखिए आप, आप मेरे सुनिए गौरव भाई, सुनिए गौरव भाई, सुनिए गौरव भाई, सुनिए आप, आप मेरे साथ सारे जिलों में चलिए, सारी विधानसभाओं में चलिए, सारी विधानसभा परिषद में चलिए, सब जगह आम आदमी पार्टी के
हाँ सुनाइए। जी। जी। जी।
विधानसभा परिषद।
कार्यकर्ता आपको काम करते हुए सड़कों पे संघर्ष करते हुए दिखाई देंगे।
अच्छा।
और इस समय जो सबसे ज्यादा संघर्षशील पार्टी है वो आम आदमी पार्टी है। हम लोग हर प्लेटफॉर्म पर लड़ रहे हैं, हम लोग सड़क पे भी लड़ रहे हैं, हम लोग सोशल मीडिया भी लड़ रहे हैं, हम लोग यात्रा भी कर रहे हैं, हम लोग लगे हुए लगातार।
अच्छा। चुनौती देंगे सपा भाजपा को? जी।
और आम आदमी पार्टी घर घर जाके भारतीय जनता पार्टी ने भ्रष्टाचार जो फैलाया हुआ है विधानसभा में, नगर निगम में और संसदीय क्षेत्रों में, वो सब उजागर कर रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
इस वक्त जनता परिवर्तन चाहती है, वो बदलाव चाहती है, वो गुजरात में परिवर्तन चाहती है, वो दिल्ली में परिवर्तन चाहती है और यूपी में परिवर्तन चाहती है।
अच्छा। क्या परिवर्तन चाहती है? बाईस से फिर भाजपा की सरकार बनवा रही, अब परिवर्तन सत्ताईस में होगा। जी। जब परिवर्तन की बात आती परिवर्तन करती नहीं जनता।
ये आपकी आवाज गौरव साहब, जब मैं रुक जाऊं तो बोला करिए ना, आपकी आवाज सुनाई नहीं देती।
बोले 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 बोले, सुन रहा हूँ, सुन रहा हूँ, बोले बोले बोले
सवाल आप सुन, आपसे एक मैं निवेदन करूंगा, जब मैं स्टेटमेंट पूरा कर लूं तब आप बोलिए।
बोले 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 बोले।
जो आप बोलते हैं मुझे सुनाई नहीं देता, फिर आप क्या सवाल पूछ रहे हैं?
हाँ बोले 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 बोले।
तो आम आदमी पार्टी बहुत शक्ति के साथ सड़कों पर संघर्ष कर रही है, नगर निगम में कार्य कर रही है, लगातार उससे लोग जुड़ रहे हैं, हजारों की संख्या में कार्यकर्ता लोग काम कर रहे हैं, रोज पचासों मीटिंग हो रही है, अगर 800 मीटिंग 10 होनी है तो 80 मीटिंग आम आदमी पार्टी उत्तर प्रदेश में रोज कर रही है, जिसमें हजारों की संख्या में कार्यकर्ता आ रहे हैं, आम आदमी पार्टी जुड़ रहे हैं।
अच्छा। हम्म। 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 पचास। अच्छा।
हर कोई जो है चाहता है कि उसके प्रदेश में, उसके शहर में, उसके नगर निगम में, उसके गांव में एक ऐसी सरकार आए जो आम आदमी पार्टी की तरह अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में काम किया, पंजाब में काम किया है, वैसे काम करे।
शमसी मुस्कुरा रहे हैं आपकी बात पर।
और यही यही चेंज है गुजरात में आ रहा है, यही चेंज दिल्ली नगर निगम में आ रहा है।
ठीक है तकी भाई नाराज हो गए, चलो ठीक है।
हम्म हम्म।
तकी भाई, शमसी भाई आपकी बात पर मुस्कुरा रहे हैं, बात उनकी ले लूंगा बाद में, पहले अजय भाई से बात ले लूंगा। अजय भैया, भाई जी,
देखिए शमसी भाई को मेरी बात पे मुस्कुराने का बहुत है, तो मैं तो उनकी बात पे हंस रहा था, वो खाली मुस्कुरा रहे हैं।
वो केजरीवाल जी का नाम नहीं तो मुस्कुरा रही है जैसे दिल्ली और पंजाब के कार्यकाल को लेके।
और देखिए जब से जब से जब भी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता बोलते हैं लगता है
सुन के बोल गए, अब आवाज नहीं आ रही है। दोबारा तकी भाई दोबारा बोल लीजिए। बीजेपी प्रवक्ता।
मैं कह रहा हूँ जब भी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता बोलना शुरू करते हैं लगता है किसी ने कार्टून नेटवर्क ऑन कर दिया है।
अच्छा
ये टॉम एंड जेरी में इतना मजा नहीं आता जिनकी बातों सुनने मजा आता है।
अच्छा ठीक है।
ये जो इल्जाम लगा रहे थे समाजवादी पार्टी के ऊपर, मुझे लग रहा है सभी अपनी बात बता रहे हैं।
तो आपको दर्द क्यों हो रहा था? अंदर बखबर दे रही है क्या? आपको दर्द क्यों हो रहा था?
हमें हंसा हंसी आ रही थी इनके ऊपर, हम हंस रहे थे इनके ऊपर।
दर्द मीसम भाई को होना चाहिए, तकी भाई को दर्द क्यों हो रहा भाई?
ये अपने ही ये अपने ही षड्यंत्र फंसते जा रहे हैं और हम हंसते जा रहे हैं, और बेचारे कुछ कर नहीं पा रहे हैं।
अच्छा ठीक ठीक है, अच्छा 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 ठीक है ठीक है।
इसी के अलावा इल्जाम लगाने के और आरोप लगाने के अलावा कुछ कर नहीं पा रहे हैं।
अजय भाई बताइए, अजय भाई, भाई कैसे देखते हैं सुप्रीमो, बसपा सुप्रीमो को बयान ट्वीट भी आ गया और यहाँ पर चाचा भतीजा का मिलाप भी हो गया है। मीसम भाई बड़े खुश हैं, कह रहे हैं अब तो जीतना संभव ही है, मैनपुरी भाजपा हार जाएगी। शमसी भाई बोल रहे हैं कि यहाँ पर कुछ नहीं हो रहा है और केवल गठबंधन आठ दिसंबर तक है, उसके फिर अलग हो जाएंगे। कैसे देखते हैं आप?
गौरव जी देखिए, एक बात मैं बताऊं आपको कि ये हमारे देश का दुर्भाग्य है कि देश में हमेशा जो मूड रहता है, माहौल रहता है, वो चुनावी रहता है।
जी। अच्छा, बिल्कुल
मतलब और कोई बात, कहीं विकास की कोई बात, कहीं जो परेशानी है उसकी कोई बात करने के बजाय हमेशा इलेक्शन मोड में ही रहते हैं।
जी, जी, जी,
और मजबूरी है पार्टियों की भी कि उनको चुनाव लड़ना है तो कुछ ना कुछ वही करना है।
जी, जी, जी,
अब जनरली अब जन, जनता के मुद्दों से दूर है लोग, पैसा कमाते हैं। जैसे आप बहन जी का नाम लिया आपने कि बहन जी ने ट्वीट कर दिया चुनाव आने वाले हैं, तो वो जनरली जो पैसा कमा कमा के लोग रखते हैं उसको बचाने और समेटने की ही राजनीति चलती रहती है।
हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, अच्छा,
हर तरफ से ही दिखाई देता है।
जी,
आपको एक ड्रामा जो दिख रहा हो कि अभी शिवपाल जी पिछले इलेक्शन में भी Akhilesh जी के साथ हो गए थे, फिर एक अगर यही चीज़ आप शायद शिवपाल Akhilesh जी, अरे मुलायम सिंह यादव साहब देखे होते तो बहुत खुश होते कि आज चाचा भतीजा एक हैं, एक मंच पे सारा परिवार है।
हम्म, हम्म, जी, हम्म, जी, चाचा भतीजा भी एक हो गए, चाचा चाचा भी एक हो गए।
तो वहाँ भी आप हाँ सारे लोग एक हो गए।
जी,
अब जनता गायब है, सब परिवार परिवार हो गया, सब खेल रहे हैं आपस में।
अच्छा,
जैसे भाई साहब ने कहा, हमारे शमसी साहब ने कहा कि मुलायम सिंह के नाम पर चुनाव लड़ा जा रहा है, तो उसका जवाब भी शायद आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता ने दिया कि यहाँ भी तो वही चल रहा है कि मोदी साहब मोदी साहब के नाम पर ही।
जी। हम्म।
तो आप ये देखिए कि कहाँ जा रहा है इलेक्शन, किस रूप में जा रहा है।
जी।
एक व्यक्तिवादी राजनीति की तरह ये चुनाव चल रहे हैं देश में, जनता के मुद्दे गायब हैं, कृषि प्रधान देश में खेती क्या हो गई है, राजनीति खेती हो गई है।
जी। जी। बिल्कुल गायब। जी। बिल्कुल।
कैसे कितना बोना है, कितना काटना है, कितना कहाँ भेजना है, बस यही चल रहा है।
जी। जी।
कितने कारखाने में जाना है, कितना गोदाम में रखना है, कितना विदेश भेज देना है, मतलब सारा जो सिस्टम है वो धान गेहूं काटने का नहीं है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
यहाँ की बस हम चुनाव जीते हैं, चुनाव लड़के कैसे कितना पैसा कहाँ से लाएं, उसको कहाँ कहाँ सेटल करें।
जी। जी।
और दिक्कत जब होगी तो जो सत्ता पक्ष के लोग होते हैं वो जाहिर सी बात है कि उनके पास सारा तंत्र होता है, पूरा सिस्टम होता है, तो वो जिसको जैसे दबा पाते हैं वैसे दबाते हैं।
जी। जी। हम्म।
अब मायावती जी का भी आप देखिए, पहले भी वो करती थी लेकिन इधर तो बिल्कुल साइलेंट हो गई। अब जाहिर सी बात है उनके पीछे फिर जागेंगे इलेक्शन तक, वो टिकट विकट बेचने के चक्कर में सब जाग जाते हैं।
अच्छा, फिर जाग गई है, फिर जाग गई कल। अरे क्या बात कर रहे हैं, टिकट बिकती है क्या वो?
अरे क्या बात कर रहे हैं, कौन नहीं जानता है।
अच्छा।
और टिकट तो शायद सब जगह बिकता है, लेकिन कहीं का खुल जाता है, कहीं का छुपा रहता है।
अच्छा। अच्छा, कहाँ कहाँ खुल जाता है, यहाँ खुल जाता है।
और टिकट बेचता आदमी कैसे, देखिए ये भी एक बड़ी बात है।
जी। जी।
राजनीति जो तय हो रही है वो किसी एक आदमी के इस एजेंडे पे नहीं तय हो रही कि विकास का किसका एजेंडा है।
हम्म। जी।
जातिवादी, धर्मवादी, जब ये तय कर लिया इन्होंने कि हमारा इतना बड़ा एक वोट बैंक है, जैसे आप Akhilesh यादव जी को ले लीजिए, तो एक ओबीसी समाज है, यादव समाज है, उनके साथ मुस्लिम जुड़ गया, तो एक ये एंगल बन गया कि भाई अब अब इसको लोग आते हैं किस तरह से खरीदने के लिए कि हमारे पास भी दो चार दस हज़ार वोट है, लाओ इस जगह चलें, कुछ पैसा खर्चा करें और टिकट ले लें।
जी। हम्म। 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 ठीक।
यही हाल मायावती जी के साथ भी है कि उनके पास एक वोट बैंक है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है कि वो जो कांशीराम जी ने बोया था, जो फसल लगाई थी या खेती की थी, उसको काटा उन्होंने, खूब जम के खूब काटा, और वही काटा उन्होंने कि और जो लोग जाते हैं खरीदने के लिए वो भी देखिए उतना ही गुनाहगार हैं।
जी। हम्म। वो आज भी है। हम्म। जी। हम्म।
वो ये नहीं चाहते कि हमें कोई जनता की राजनीति करनी है, कोई समाज सेवा का ले ले करके आए कि समाज सेवी हैं हम, समाज सेवा के उद्देश्य से आए।
अच्छा। हम्म।
वो तो कह रहे भाई समाज सेवा करके होगा क्या, रोज हमारे दरवाजे चार लोग खड़े रहेंगे, हम किसकी किसकी सेवा करेंगे।
हम्म। जी।
दुनिया भर का तो कितने लोगों की लड़की की शादी है तो कितने लोग मर रहे हैं, तो ये तो बांटते रहेंगे।
अजय भाई पर यहाँ पर मैं जी।
उससे अच्छा है कि एक बार में ले जा करके मोटी रकम पहुंचाइए और वो जो उनका वोट बैंक है उसको खरीद लीजिए, प्लस अपना कुछ दस बीस पचास जोड़ लीजिए और विधायक और मंत्री बन जाइए।
अच्छा। जी। जी, जो जो अजय भाई ये चुनाव है मैनपुरी, रामपुर, खतौली Nikaaye Chunav है, जिस तरह से यहाँ पर सपा में मेल मिलाप हो गया है, प्रभाव तो प्र, प्रभाव तो पड़ेगा।
देखिए नहीं, वो देखिए अगर मेल मिलाप नहीं भी होता, मेल मिलाप नहीं भी होता तो मैनपुरी सीट तो समाजवादी पार्टी ही जीतती।
अच्छा। अच्छा मीसम भाई?
अब आप देख लीजिए कि मीसम भाई के पास तो कैंडिडेट ही नहीं था। सॉरी, मीसम भाई ने हमारे भाजपा के प्रवक्ता साहब शमसी साहब के पास कैंडिडेट ही नहीं था।
अच्छा। अच्छा।
कैंडिडेट कहाँ से आया है?
अच्छा।
वो शिवपाल जी का चेला है।
अच्छा हाँ भैया सच है।
और पुराना उसका इतिहास उठा लीजिए तो वो समाज समाजवादी पार्टी के नेता रहे हैं, ठीक है ना?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो इनके पास तो आदमी ही नहीं है कि चुनाव लड़ाइए, वहीं से लेके आए हैं, अपना ये भी लड़ा रहे हैं कि हमें चलो ठीक है।
हम्म। अच्छा।
ये खुद जानते हैं, ये वॉक ओवर ही है वो वो वॉक ओवर ही एक तरह का।
तो क्या बागोबर दे रही क्या इनने? अच्छा बागोबर है ये। जीतने की दावे कर रहे हैं शमसी भाई।
और ये इनको पता है अच्छी तरह से, भाई पहले भी वॉक ओवर दे दिए हैं उनको, मतलब एक सीट पर तो उन्होंने दे ही रखा, पहले से भी बोला भी उन्होंने कि हम तो कभी लड़े ही नहीं मुलायम सिंह यादव के खिलाफ।
अच्छा।
अरे भाई politics है, इसमें आप नहीं लड़ रहे हैं, ये तो जनता की बताइए ना कि हम नहीं लड़ रहे हैं।
अच्छा। जी। ताकि भाई वो मुस्कुरा रहे भैया आपकी बात पर जी।
जनता को तो यही दिखता है कि खूब मार फुट, सर फुटौल हो रहा है, हम लोग भी बचे रहे। अब यहाँ देखिए, जैसे अभी शिवपाल जी और मुलायम और Akhilesh जी एक, एक साथ हो गए।
हम्म। हम्म।
अब बेचारे जो पीछे थे Akhilesh जी के और शिवपाल जी के, जो लड़ रहे थे एक दूसरे के लिए, उनकी स्थिति सोचिए क्या होगा, किसका सर फोड़े वो।
हम्म। हम्म। जी।
और जहाँ बाजार में जाएंगे तो कहेंगे अरे भाई तो इनके आदमी हो गए, उनके आदमी हो गए।
ज़ाहिर से। हम्म।
अब उन्होंने कहीं बीच में उल्टा पुल्टा बयान दिया होगा तो वो भी रिकॉर्डेड होगा इनके यहाँ, तो कहें, और जब बैठाएंगे तो यही कहेंगे कि तुम यार क्यों ऐसा बोले थे, तुम जानते हो हम लोग परिवार वाले हैं, एक दिन एक हो ही जाएंगे, तो तुमको ये समझना चाहिए।
जी। बिल्कुल होगा। जी।
अब इस कार्यकर्ता की स्थिति सोचिए कि क्या हो गई।
जी।
तो देखिए politics जो है ना, सबसे बड़ी जो देश में स्थिति हमारे यहाँ, जो हमेशा politics के मोड में, अरे इलेक्शन मोड में रहता है देश, ये हमारा दुर्भाग्य है।
तकी भाई को क्या बोलेंगे? जी। जी। सनसनी की तरफ आई, आपको क्या बोले? पहले दिल्ली में सनसनी बनाई, अब पंजाब में, अब बता रहे हैं गुजरात में सरकार बनाने जा रहे हैं, इनके लिए क्या कहेंगे अजय भाई, उत्तर प्रदेश में इनकी व्यवस्थाओं को लेके?
देखिए ये तो एक जिस तरह से उपजे थे ये कि एक ऐसा आदमी आ रहे हैं जो करप्शन एकदम खत्म हो जाएगा। अभी इनके कुछ विधायक से टिकट बेचते हुए पकड़े गए, कुछ पैसा वैसा लेना भी देना हुआ है छोटे से इलेक्शन में, जिसको पार्षदीय और मतलब नगर निगम का चुनाव है, तो अंदर खाने में क्या चल रहा होगा।
हाँ। अच्छा। अच्छा। जी।
जैसे टिकट बेचना आपने कहा नहीं, कहीं खुल जाता है, कहीं छप जाता है, कहीं छुप जाता है।
हम्म।
तो बहुत सी जगह जैसे मायावती का छप जाता था, वो चूंकि खुला खुला खेल खेलती थी कि भाई इतना रुपया लाओ और ये काम करो, टिकट पा जाओगे तो ठीक है, नहीं तो बाकी वापस लेते जाना, तो चार लाख काट करके बाकी वापस ले लेना।
हम्म। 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 अच्छा।
बाकी जगहों पे भी खेल चलता है, चाहे इनकी पार्टी चाहे उनकी पार्टी, किसी का नाम लेना ठीक नहीं, नहीं तो कल बवाल शुरू हो जाएगा नया।
अच्छा। अच्छा।
सब जगह ये खेल चलता है और ये कहीं छुपा के चलता है, कहीं खुल के चलता है।
अच्छा। हम्म।
तो इनके यहाँ भी अभी देखिए कुछ लोग पकड़े गए हैं, मैंने मतलब मीडिया में ही देखा मैंने, कुछ लोगों के कुल आरोप लगे हैं, सही है कि किसी चालीस लाख ले गए, कोई पचास।
जी।
अब सोच लीजिए कि एमसीडी के इलेक्शन में चालीस लाख पचास लाख लोग प्रत्याशियों से ले ले रहे हैं, क्या सिस्टम है,
जी। ताकि भाई कुछ बोलना चाह रहे हैं
देखिए, आम आदमी
कहाँ से है?
आपके बारे में?
पार्टी के जो लोग पकड़े गए वो बीजेपी पर, बीजेपी ने कॉन्फ्रेंस कर, करके बताया है, कहीं भी आधिकारिक तौर से कहीं नहीं आया है, ना मीडिया में आया है,
अब ये तो ये दिक्कत तो आपकी भी है ना, इसका मतलब लेन देन हो रहा था तभी ना हुआ ये।
जी।
ना किसी ने बताया है।
नहीं ना, अगर इनको मौका कहाँ से मिला?
बीजेपी ने कॉन्फ्रेंस करके बताया है। एक, एक को टिकट नहीं मिला, कई बार होता है लोगों को टिकट नहीं मिलता, नाराज हो जाते हैं, वो
नहीं नहीं
अच्छा।
उल्टे सीधे बयान देने लगते हैं, दूसरी पार्टी में अपना भविष्य तलाशने लगते हैं।
पक्का पक आखिर
अच्छा।
तो ऐसे लोगों ने बयान दिया है जो आधिकारिक तौर पे कहीं ना मीडिया में बयान आया था, ना कहीं किसी और संस्था ने बताया था।
नहीं,
तो बीजेपी का षड्यंत्र है, बीजेपी षड्यंत्र रच रही है लगातार, नए नए षड्यंत्र रच के रोज आ रही है।
अच्छा। अच्छा।
और आम आदमी पार्टी जो एक कट्टर ईमानदार पार्टी है, जो कट्टर देशभक्त पार्टी
बहुत सड़क सब्जी भाई बहुत षड्यंत्र रचते
ये नोट, अच्छा
है, उसकी इमेज
हो
आपने
खराब
ये नोट कहाँ आते
भाई।
करने लगी हुई है।
कहाँ से चले जाते हैं? नोट जो आता है वो कहाँ चला जाता है फिर?
ये मनोहर कहानियाँ ले लेके रोज बीजेपी वाले आ रहे हैं, मनोहर कहानियाँ ले लेके लोगों को मनोरंजन करने के लिए।
अच्छा। अच्छा सत्येंद्र वाला मामला मनोज लेके आए थे।
तो इनके यहाँ की भी कहानियाँ लेके आइए ना, ये लोग भी तो करते ही होंगे।
जी।
अरे इनकी कहानियाँ तो जग ज़ाहिर है साहब, सबको पता है हम क्या लेके आए। क्या है?
अच्छा।
इनके राष्ट्रीय इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष मीडिया के सामने पैसा ले लेते पड़ गए लक्ष्मण लक्ष्मण बंगारू।
अच्छा।
इनके येदियुरप्पा को अडवाणी ने कहा था सबसे भ्रष्ट नेता जो है वो येदियुरप्पा है।
जी।
ठीक ठीक, आप आप खुलासा करेंगे तो अच्छा रहेगा, मेरा बोलना ठीक नहीं था।
इनके तो बहुत सारे केसेस हैं, पूरा उपन्यास है इनका, पूरा भ्रष्टाचार का।
जी।
मतलब लेते हैं भी, बेचते हैं, टिकट बेचते हैं।
चल ठीक है शमसी भाई शमसी भाई यह आरोप लगा रहे भाई आप क्या क्या तरीका भाई इनका?
देखिए हम आम आदमी पार्टी कट्टर ईमानदार पार्टी है और जो आम आदमी पार्टी में खरीद फरोख्त
देखिए, अभी अभी उत्तर प्रदेश में इनकी कोई हैसियत नहीं बन
सुन ले
करेगा वो
पाई है तो ये आरोप ही लगा
तकी भाई
आम आदमी
पाएँगे।
तकी भाई तकी भाई शमसी भाई बोल रहे हैं आपकी कोई हैसियत नहीं उत्तर प्रदेश में।
पार्टी में रह नहीं पाएगा।
नहीं, उत्तर प्रदेश में अभी आप जो है वजूद में नहीं आए हैं तो आप आरोप ही लगा सकते हैं। दो जगह
हम्म।
देखिए शमसी साहब वही लैंग्वेज बोल रहे हैं जो
दिल्ली में, नहीं, सुन लीजिए,
हाँ।
जो दिल्ली में शीला दीक्षित ने कहा था कि
दिल्ली
अच्छा।
दिल्ली में सुन लीजिए पहले बात,
केजरीवाल की कोई हैसियत नहीं है,
हम्म।
दिल्ली,
केजरीवाल एक नाचीज है, उसको आप चीज बना रहे हैं।
अच्छा।
तो यही भाषा जो सत्ता के नशे में चूर है, वो घमंडी आदमी बोलता है, ये घमंड की भाषा बोल रहे हैं और ऊपर वाले को भगवान को घमंड नहीं पसंद है।
नहीं नहीं, वो वो दिल्ली में किस तरीके से उन्होंने कब्जा किया, किस तरीके से अन्ना की ज़मीन पर कब्जा किया, कैसे धोखा दिया, कैसे मीडिया को वहाँ पे खरीदा, कैसे पैसा किया, कैसे पोस्टरबाजी की, सबको,
मीडिया को हमने खरीदा,
हम्म।
नहीं नहीं, सबको सबको पता है, सुन लीजिए, सबको पता है।
मीडिया को हमने खरीदा, वाह भाई वाह, क्या शेर कहा आपने, हाँ क्या शेर पे फेंका आपने भाई वाह, मीडिया को हमने खरीदा।
और इस बार इस बार का जो विधानसभा चुनाव होगा उसमें आपकी असलियत सामने आ जाएगी।
हम्म।
सारे पेपर में बड़े बड़े इश्तिहार आपके, सारे चैनल महिमा मंडन आपका कर रहे
अभी पंजाब में आपकी सरकार बने बहुत ज्यादा दिन नहीं हुआ है, लेकिन
हम्म।
हैं, सब जगह आपको प्रवक्ता आपकी तरफ से तरफदारी के चैनल करने लगते हैं, वहां तो बीजेपी के प्रवक्ता का बोलते हैं और वहां लोग और लोग ज्यादा बोलते हैं, वो कह रहे हमने वीडियो खरीदा भाई वाह, शमसी भाई वाह, क्या शेर लेके आप।
वहां पर किस तरीके से अपराध लगातार बढ़ता जा रहा है, किस तरीके से शराब की कालाबाजारी बढ़ती जा रही है, पूरा पूरा हिंदुस्तान जान गया है। मोहम्मद तकी साहब, नहीं नहीं, सुनिए पहले, अब आप, आप जो है बात सुनेंगे नहीं।
हम्म।
किस तरीके से आपने पंजाब में अभी कुछ ही दिन हुए
अरे लोग हंस रहे हैं आपके ऊपर, बाहर लोग हंस रहे हैं आपके ऊपर, ये बयान सुन के
हम्म।
और आपके मुख्यमंत्री को किस तरीके से एयरपोर्ट पे रोका गया, किस तरीके से वो शराब के नशे में था, शर्म आनी चाहिए थी केजरीवाल को, और उनको भी ये चाहिए था, भगवंत मान सिंह को भी चाहिए था कि फौरन वो इस्तीफा दे देते, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दिया नहीं, क्योंकि आपके यहाँ शराब ही की नीति दिल्ली में लेकर आप आए।
लोग ठाटे मार रहे होंगे, क्या बात कही आपने। यही मैं कहता हूँ, जब बीजेपी के लोग बोलना शुरू करते लगता है किसी ने कार्टून नेटवर्क ऑन कर दिया। अब टॉम एंड जेरी में इतना मजा नहीं आता जितनी आपकी बातों में आता है। अरे टॉम एंड जेरी के शो देखने में इतना मजा नहीं आता जितने आप लोगों में आता है।
सबसे ज्यादा प्रॉफिट आपको पंजाब में शराब से हुआ, तो आप वही नीति लेकर यहाँ दिल्ली में आए और दिल्ली में आपने किस तरीके से स्कैंडल किया, 8000 करोड़ का वहाँ पे किस तरीके से घोटाला किया, मनीष सिसोदिया को किस तरीके से पूछताछ के लिए कोर्ट ने बुलाई है, सब कुछ सबके सामने आ चुका है।
डोरेमोन में इतना मजा नहीं आता इतना आपकी बातों में आता है। मिक्की माउस में इतना मजा नहीं आता इतनी आपकी बातों में आता है। बहुत बढ़िया भाई वाह, बहुत बढ़िया। हमारी जनता हंस रही है बहुत बहुत मजे लगाते हैं आप।
और इस बार एमसीडी के चुनाव में जो आपकी नैया लड़खड़ाई हुई है, ये पूरी तरीके से साफ जाहिर हो चुका है।
लगे रहिए, लगे रहिए, लगे रहिए।
पूरी तरीके से जनता वहां आपके खिलाफ है और विधानसभा तो दूर है, इस बार एमसीडी के चुनाव में ही आपका पत्ता साफ हो जाएगा।
कूड़े के पहाड़ बनाए बीजेपी ने, पंद्रह साल से एमसीडी में बीजेपी है, कूड़े के पहाड़ों को बीजेपी ने बदल दिया। वहां कुतुब मीनार के बराबर बराबर कूड़े के तीन पहाड़ है, पूरी दिल्ली को कूड़ा घर बना दिया आपने।
अच्छा। अच्छा।
नहीं नहीं, आप, अरे मुख्यमंत्री तो आप है ना वहां, मुख्यमंत्री तो आप हैं, आपको हटवाना चाहिए, आपने क्यों नहीं हटवाया?
वहां पे सीवर सही से नहीं बनाए, पानी की व्यवस्था सही से नहीं करी, स्कूल ठीक से नहीं बनाए, अस्पतालों में से व्यवस्था नहीं दिया आपने। और आप कह रहे हैं कि आम आदमी, क्योंकि आप जानते हैं कि काम सिर्फ आम आदमी पार्टी कर सकती है, ये
हम्म।
नहीं नहीं, ये उत्तर प्रदेश की जनता पूरी तरीके से आपको अभी तक किनारे
बात आप जानते हैं, इसलिए ये कह रहे हैं आप। देखिए आपके बस का काम करना नहीं है।
शब्जी साहब ये बाँध दिए कि आपके बस में काम करना नहीं है, आपके बस में सिर्फ़
करे हुए है और यहाँ पर आपकी राजनीति नहीं चल पाएगी।
तब कोई कोई गुजरात चलेगा क्या?
आरोप लगाना है, भ्रष्टाचार करना है, बड़े बड़े आरोप लगा के नौटंकी करनी है और जनता को मनोरंजन कराना है।
जी। हम्म।
आपके बस में नहीं है। यहाँ उत्तर प्रदेश में गंगा शिव वाहिनी हो गई, आप इलाज नहीं कर पाए। इसी कोरोना में जब लाखों लोग मर रहे थे, उपकरण घोटाले में बीजेपी के लोग पाए गए, जल जल जीवन निगम का लाखों करोड़ का घोटाला किया।
तो अरे तकी भाई तकी भाई वो तो हो गया हो गया। तकी भाई।
एक नंबर की भ्रष्टाचारी पार्टी, एक नंबर की घोटालेबाज पार्टी, एक नंबर की डरपोक पार्टी भारतीय जनता पार्टी है।
जी। डरपोक पार्टी है भाई समझे जल्दी जवाब दीजिए समय को लेकर।
आए नहीं कहीं पर आप सड़क पर निकलकर, कहीं पर आपने ना विरोध किया, ना प्रदर्शन किया, ना हड़ताल की।
अरे हम तो पचासों बार आए सड़क पे, हम तो रोज
हम्म।
और आप जो बता रहे हैं कि रोज अस्सी सभाएँ हो रही है, अरे अस्सी तो कार्यकर्ता आपके नहीं उत्तर प्रदेश में,
सड़क पे निकलते हैं, हम तो रोज सड़क पे निकलते हैं और डंके की चोट पे निकलते हैं। हम डंके की चोट पर रोज सड़क पे निकलते हैं।
हम्म।
अस्सी तो कार्यकर्ता नहीं, अस्सी नेता नहीं है, तो अस्सी सभाएँ कहाँ से कर रहे हैं आप?
हम रोज भारतीय जनता पार्टी के भ्रष्टाचार को खोलते हैं। हम भारतीय जनता पार्टी के सीने बैठ के मुँह डलेंगे, आपके भ्रष्टाचार को, आपके भ्रष्टाचार को जनता के सामने रखेंगे, आपको बेनकाब करेंगे, आपकी बातों को, पॉलिसी को बताएँगे, आपको देखेंगे आप जो करते हैं और करने में क्या फ़र्क है आपके।
नहीं, ये पढ़े लिखे लोगों को बेवकूफ बनाने का काम जो लगातार आम आदमी पार्टी करती चली आ रही थी, अब वो चीजें जो है नकाब भारतीय जनता पार्टी ने आपको बेनकाब कर दिया है। कहीं पर अब आपका जो है राज नहीं होगा।
ये आम आदमी पार्टी बीजेपी को जवाब देगी।
ये
अच्छा सपा नहीं देगी क्या? सपा भी तो है।
<coughs> नहीं नहीं, कहाँ कोई नहीं भाई, इनके अलावा कोई नहीं है। ये 2022 में भी कह रहे थे, 2022 में भी यही अभी जो चुनाव हो रहा था
अब तक तकी भाई तकी भाई सुन लीजिए तकी भाई की आवाज़ नहीं आ रही।
अब आपके दिल लग गए,
तो यही बयान आ रहा था इनका कि हम बहुमत से
तकी भाई ये बताइए आ,
बीजेपी के
सरकार ला रहे हैं, बहुमत से
आ,
दिल लग गए।
सरकार ला रहे हैं, बहुमत से सरकार ला रहे हैं, और वैसी से ज्यादा इनकी बदतर हालत हुई, वैसी तो फिर भी कुछ वोट
आप आपने कहा आप जवाब देगी। अरे सप सपा सपा
अरे
पा गए।
सपा सपा भी तो है।
ओवैसी तो आपकी कैंडिडेट है, ओवैसी तो भारतीय जनता पार्टी के साथ मिले हुए हैं, वो तो भारतीय जनता
अच्छा अच्छा
अरे गठबंधन करने के लिए आप दौड़ रहे थे उनके साथ,
पार्टी कैंडिडेट है। भारतीय जनता पार्टी का जहाँ
हाँ
आपने तो सब तरफ, आपने तो सब तरफ पासा फेंका कि आम आदमी पार्टी का पासा जो है समाजवादी पार्टी से हो जाए,
जीतना चाहते नहीं जीत पाती, ओवैसी खड़ी कर देती है ताकि जीत पाए। तो भाई वो तो आपकी पार्टी के मेंबर है, आप ज़्यादा अच्छा
हम्म
बहुजन समाज पार्टी से हो जाए,
जानते हैं ओवैसी को, भारतीय जनता पार्टी मेंबर है वो।
हम्म
आखिर में आपने ओवैसी की तरफ फेंका, लेकिन सब आपके चाल चरित्र से पूरी तरीके से वाकिफ थे, सब ने आपको किनारे कर दिया।
भारतीय जनता पार्टी के साथ ज़्यादा रहते हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ हिंदुओं को गुमराह कर रहे हैं वो, ऐसे बयान देते हैं कि हिंदू बेचारे डर के मारे भाजपा की गोद में जाके बैठ जाए, इसलिए इनको इस्तेमाल करते हैं ओवैसी को भारतीय जनता पार्टी वाले।
अच्छा अच्छा
ये सारे आपके जो प्रोग्राम, प्रायोजित प्रोग्राम चलते हैं वो जनता जान चुकी है।
अच्छा अच्छा ओबीसी भाजपा के ही आदमी है।
हाँ।
जी जी।
भाजपा के दिल लद गए हैं, भाजपा के दिल लद गए हैं, भाजपा के चालों को लोग समझ गए हैं। अब आपका वो चाल चलेगा, ज्यादा दिन चलेगा नहीं।
अच्छा चलो ठीक है।
कहीं हैं आप यूपी में?
चलो ठीक है।
अब पार्टी बदलने की
अरे उपचुनाव तो कम
अरे सुन लीजिए।
सोचिए, किसी दूसरी पार्टी में जंप मारी, अब यहाँ दिल गलेगी नहीं ज्यादा।
से कम लड़ना चाहिए था आपको, खतौली मैनपुरी कहीं तो आप लड़ लेते, कहीं लड़ लेते, कम से कम वजूद में तो आप रहते, कम से कम दो चार वोट तो पाते।
शमसी आजाद साहब, अरे हम तो लड़ रहे हैं, हम तो लगातार रोज लड़ रहे हैं, गुजरात में भी लड़ रहे हैं, हम हिमाचल प्रदेश में भी लड़ रहे हैं, हम राजस्थान में भी लड़े थे, हम भोपाल में भी लड़े थे, हम मध्य प्रदेश में भी लड़े थे, हम दिल्ली में भी लड़े थे, हम गोवा में भी लड़े थे, हम पंजाब में भी लड़े थे, हम आसाम में भी लड़े थे, हम जम्मू कश्मीर में लड़े थे, हम तो हर राज्य में लगातार लड़ रहे हैं और डंके की चोट पर लड़ रहे हैं और लड़ते रहेंगे।
उत्तर प्रदेश में लड़े चलो ठीक है। ठीक है ठीक है ठीक है। ठीक है, लड़ गए लड़ गए, ठीक है, हो गया हो गया हो गया हो गया। चलो ठीक है ठीक है। जी। ठीक है। ठीक है। ठीक है टकी भाई। ठीक है, सब जगह लड़े हैं आप। जी जी। चल ठीक है, लड़ते रहेंगे। जीते चाहे ना जीते, ठीक है। मिजम भाई।
जीते, बिल्कुल जीतेंगे।
जी।
हम जीत से हार से हमारा मनोबल कम नहीं होता और बढ़ जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अरे बाईस में आपके बयानात आपने सारे चैनल
हर लड़ाई के बाद हमारा मनोबल बढ़ जाता है।
जी।
पे कहा था कि बहुमत से सरकार बन रही, कितनी सीट लेकर आए आप यूपी में?
अरे बनी सरकार बहुमत की, दिल्ली में बहुमत की सरकार बनी, तीन बार पटखनी दी हमने बीजेपी को, पंजाब में बनी, गोवा में दो एमएलए आए हमारे, हम तो हर जगह लड़ रहे हैं।
यूपी की बात कर रहे हैं, यूपी में, यूपी में। अरे बाईस अभी अभी चल रहा है बाईस,
हम्म।
अभी चल रहा है बाईस भाई साहब।
अरे अरे सत्ताईस में आएँगे, ठीक है।
हाँ।
मिसम भाई, जैसे शमसी भाई यहाँ पर कहना है और तकी भाई कहना है कि सपा कुछ नहीं करने वाली है, हम तो यहाँ पर बीजेपी को कड़ी टक्कर देंगे, सपी कहीं, सपा का कहीं अस्तित्व नज़र नहीं आएगा। तो यहाँ पर किस तरह से हमारी पार्टी सक्रियता आप देख रहे हैं, कैसे देखते हैं और शमसी भाई की बात पर क्या कहेंगे?
देखिए, हर पार्टी का अपना एक विजन है, हर पार्टी की अपनी एक सोच है और वो अपने आइडियोलॉजी के हिसाब से आगे बढ़ती है।
जी। जी। जी।
तो हमें किसी की पार्टी पर या किसी पर कोई व्यक्तिगत टीका टिप्पणी नहीं करनी है, ना हमारे आदर्शों में ये है।
जी। जी।
जो जैसा लड़ रहा है लड़े, जिसकी जैसी आस्था उसका वैसा पूजा पाठ।
जी। जी।
जो हमारे बड़े भाई, हमारे राजनीतिक विशेषज्ञ जो अजय कुमार जी बैठे हैं, तो उन्होंने एक बात कही कि पार्टियां टिकट लेती हैं।
हम्म।
तो देखिए, मैं उनके लिए मैं ये कहना चाहता हूँ, हालांकि वो काफ़ी सीनियर हैं और विशेषज्ञ हैं, तमाम पार्टियों पर नज़र रखते आए हैं।
हम्म। हम्म। जी। जी।
होता क्या है कि जब कोई एक काम ये करता है तो जाहिर सी बात है कि सब बदनाम हो जाते हैं, क्योंकि ये खुला खेल है,
अच्छा।
अभी आप व्यक्तिगत व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं कर रहे थे, व्यक्तिगत टिप्पणी आपने किया कि मन, मनोज तिवारी जो है बच्चा पैदा करने जा रहे हैं।
फरक्काबाजी
हम्म।
नहीं, वो वो इसलिए किया,
हाँ।
व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं कर रहे हैं, व्यक्तिगत
नहीं नहीं, वो
रंगिया के पापा।
टिप्पणी कर भी रहे हैं।
वो क्यों किया, वो मैंने उन्हें इसलिए कोट किया,
जी।
नहीं नहीं, कोड नहीं किया, व्यक्तिगत
अच्छा।
मैं
टिप्पणी है ये।
जी।
देखिए, किसी आदमी को अगर आप
मैंने मैं नहीं, ये ये
जी।
राजनीतिक व्यक्ति हैं
नहीं नहीं, ये
जी।
और व्यक्तिगत टिप्पणी ही कर रहे हैं आप, नहीं, लेकिन आपने कहा, मैं, आपने ये कहा कि मैं व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं करता,
उन्होंने अजय जी, उन्होंने ये सवाल पूछा था आपके सिलसिले में, मैंने आपके सिलसिले में,
हम्म।
मेरी बात आप समझे नहीं।
लेकिन व्यक्तिगत टिप्पणी थोड़ी देर पहले ही आपने की है।
देखिए, मैंने, आप मेरी बात पूरी सुनिए,
और
जी।
मैंने व्यक्तिगत टिप्पणी आपके मसले में कही, तकी जी के लिए कही,
और दूसरी बात
अच्छा।
क्योंकि वो किसी सरकार में नहीं है और
यह है कि धीरे से छेड़ने से ही मालूम हो
अच्छा।
उनके ऊपर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी नहीं बनती है,
गया,
ऐसा क्यों कह रहे हो भाई? दो हज़ार सरकार है उनकी।
तो उनकी बात का जवाब देना मैं समझता हूं कि अभी उचित नहीं है।
अच्छा।
हाँ, अगर कोई मसला दिल्ली का उठ के आता है, पंजाब का, और चूंकि वो सरकार में है, जैसे आपने एक उन पर आरोप ये लगाया, या आरोप क्या लगाया, मैंने भी देखा कि आपने पैसे ले लिए एमसीडी चुनाव में,
हम्म।
ये यही तो बात है ना कि
हाँ।
है ना, आपने आप, आपने कहा बात, तो ये उन्होंने अपना जो है डिफेंस किया क्योंकि वो वहां पर हैं,
सारे लोग उसमें आ गए, शामिल हो गए उसमें।
हम्म।
उन्होंने अपनी बात को बताया।
हम्म।
यहां पर उसके परे भारतीय जनता पार्टी जहां जहां सरकार में है, पूरे देश के अंदर है, अगर उससे कोई सवाल करो तो वो तीर और तलवार निकाल लेते हैं, वो देशद्रोही कहना शुरू कर देते हैं।
शमसी भाई क्यों तीन तरह निकालते आप?
पहले मेरी बात सुनिए, अब उसमें एक आदमी लेता है पैसा तो सारी पार्टियां बदनाम होती है।
हाँ।
मगर मैं आपको ये बता देना चाहता हूं Prime TV पे कि हमारी पार्टी माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी किसी से पैसा नहीं लेते हैं, और अगर ये सिद्ध हो जाएगा या कोई कर देगा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी द्वारा उनके संज्ञान में पैसा लिया गया, तो मैं तत्काल प्रभाव से आज की डेट में पार्टी से इस्तीफा दे दूंगा, अगर ऐसा कोई आरोप लग
हम्म। क्या बात है। जी। अच्छा। शमसी भाई।
अजय कुमार श्रीवास्तव जी बताएंगे भाई।
जाता है। और रही दूसरी बात, जो हमारे नहीं नहीं,
हम्म। बड़ा बयान दिया मिजम भाई
देखिए ये
मैं बिल्कुल बता रहा हूं कि अगर उनके संग, देखिए, मैं, हम किसी के गुलाम नहीं हैं, हाँ, और ना हम किसी की आधिकारिक मातहत किसी के बंधे हुए हैं, हम अपनी स्वेच्छा से हैं, क्योंकि मुझे राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh यादव जी जैसा ऊर्जावान, चरित्रवान और कोई नेता मुझे नजर ही नहीं आता है, क्योंकि मेरी बदनसीबी है उत्तर प्रदेश की कि हमारे यहाँ युवाओं की सोच की बात करते हैं लोग, पढ़ी लिखी काबिल की बात करते हैं, विद्वानी होने की बात करते हैं, और देश में अनपढ़ और प्रदेश के अंदर अनपढ़ नेता बन करके आ जाते हैं और सरकारें चलाने लगते हैं।
जी। हम्म। अच्छा। जी। हम्म। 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 ठीक। अच्छा। हम्म। कौन अनपढ़ है अभी?
क्या आज की, देखिए, मैं जो अनपढ़ होगा वो समझेगा, जो पढ़ा लिखा है वो अपने ऊपर क्यों लेकर के जाएगा?
हम्म। जी।
मैं अनपढ़ की बात कर रहा हूँ।
अच्छा।
अब जो जो अनपढ़ होगा वो ईटा लेके मेरे ऊपर खड़ा हो जाए, तो इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि पढ़ो।
अच्छा।
जब पढ़ोगे, जब पढ़ोगे तो मैं अनपढ़ नहीं कहूँगा।
ताकि मुस्कुरा रहे हाँ।
भाई मैं मैं कहाँ कहूँगा अनपढ़?
अच्छा। अच्छा।
भाई अगर कोई पिता अपने बेटे के ऊपर डांटता है, सख्ती करता है, तो इसीलिए ना करता है कि लड़का पढ़े।
हम्म। हम्म।
तो जब लड़का नहीं पढ़ेगा तो अगर डांटेगा तो क्या पिता के ऊपर मुकदमा लिखा दोगे आप, बंद करा दोगे?
सही बात।
मैं अनपढ़ के लिए बात कर रहा हूँ।
हाँ।
अरे पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा इंडिया ना।
क्या बात क्या बात है मिशन भाई।
भाई भारतीय जनता पार्टी की जो नीति है या किसी की भी नीति है, चलिए मैंने नाम लिया गलत किया, मैं नाम नहीं लूंगा।
जी जी। अच्छा। अच्छा ठीक।
अगर जो भी नीति है तो यही तो है ना कि पढ़ेगा इंडिया बढ़ेगा इंडिया।
हम्म।
तो जाहिल आदमी जब राज करने हमारे ऊपर बैठ जाएगा तो हमारा प्रदेश का मुस्तकबिल क्या होगा, हम किधर जाएंगे, हमारा मुस्तकबिल किधर जाएगा, इसकी बात का कोई जवाब देगा?
हाँ। मिशन हाँ।
एक एक सिंगल परिवार जो है
हम आज की डेट में
जी।
समाजवादी पार्टी को चला रहा है,
अच्छा।
नहीं, देखिए अब वो देखिए देखिए आपने बहुत अच्छी बात कही, बहुत अच्छी
ठीक है ना। और सुनिए मेरी बात, आप बोल चुके आप बहुत तमाम आपने आरोप ऐसे तरह लगाए।
है।
एक सिंगल आदमी, और सुनिए
बात कही। यही यही गलतफहमी भारतीय जनता पार्टी लोगों के दिलो दिमाग में डाल रही है।
एक बात बता दूं,
अच्छा।
अच्छा ये बताइए, चलिए अगर चला रहा और जिसका परिवार नहीं है,
आप जैसे सुनिए,
हम्म।
हाँ बीसीसीआई कौन चला रहा
आप जैसे सुनिए, आप जैसे काबिल,
हम्म।
आ, इंडिया हार गई, दुनिया भर के ज्योतिषी बैठे हुए थे।
मेरी बात, अरे बात तो सुनो
तो ये तो कोई
हाँ।
भैया।
देखिए अजय जी, ये मैं मेरी बात सुनिए, मैं क्या कह रहा हूं,
नहीं नहीं, मैं मैं जब मैं आपकी काबिलियत पे आ
बिल्कुल आ रही है।
मैं जो काबिल है वो चलाए ना,
रहा था, मैं आपकी
हम्म।
जो पढ़ा, आप विद्वान है।
काबिलियत, अच्छा ठीक है, अपने आप को काबिल नहीं मान रहे हैं, इसका मतलब आप अपने आप को, आप सुनिए मेरी
अच्छा ये बताइए आप किसके परिवार से हैं? आप विशेषज्ञ बन के कैसे बैठ गए यहाँ पे?
जी।
बात, नहीं नहीं,
आप पढ़े लिखे हैं, काबिल हैं, आप डिजर्व करते हैं आप चैनल के सामने।
जी।
अब मैं ये कहना शुरू कर दूं कि हर बार आप अजय सर को क्यों बुलाते हैं?
काबिलियत मैं बता रहा हूं आपके अंदर, नहीं नहीं,
हाँ।
भाई वही विशेषज्ञ क्यों है? अरे
अरे भाई,
हाँ।
भाई विशेषज्ञ हैं तो हैं, वो
अरे मेरी बात तो सुनिए आप,
ठीक है।
डॉक्टर हैं तो हैं।
बात जो
<laughs>
अरे सवाल उठता है, मैं बात कर रहा हूं जाहिली की।
मैं कहना चाह रहा हूं वो सुनिए, मैं जो मैं जो
हाँ।
मैं देख
मैं जो कहना चाह रहा हूं वो सुनिए।
हाँ।
नहीं नहीं, हम आपकी बात को सुन रहे हैं।
मीसम मीसम भाई क्या काबिल नहीं हैं
नहीं नहीं, मैं मैंने क्या कहा,
हाँ।
या, और
काबिल होना, मैंने क्या कहा, अनपढ़ होना और है,
ले जाए कुछ दिखा रहा है तकी भाई।
अच्छा सुनिए सुनिए, उसके
आदमी को सीखना हर कदम पे चाहिए।
जी।
बाद आप ये देख लीजिए, आजम खान साहब पार्टी से छह साल के लिए निकाले गए, ठीक है, बावजूद इसके दो साल लगभग इस सत्ता के दौरान जेल भी रहे, क्या वो काबिल नहीं है या उनकी काबिलियत कम थी?
तकी भाई क्या दिखा रहे हैं आप? जी। जी। अच्छा। हम्म। हम्म।
आप ये बताइए, समाजवादी पार्टी में अगर पैसा आप कह रहे हो नहीं चलता है, सारा पैसा जाता कहाँ है?
ठीक।
कि जिसने दिया हो आप एक आदमी को ला करके खड़ा कर दीजिए कि समाजवादी पार्टी में पैसा दिया गया हो,
आज की लोग सुनिए, साइकिल से लेकर के आदमी जेट पे पहुंचा, अगर
हम्म।
कोई एक आदमी ला के खड़ा कर दीजिए।
साइकिल से चलने वाला आदमी जेट पे पहुंच गया और परिवार के हर आदमी के पास जेट हो, ठीक है, तो कहां से आया, कौन से तरीके से आया?
हम्म। हम्म।
भाई हम लोग भी काम करते हैं, हम लोग भी ऐसा कुछ व्यवसाय करते हैं, बहुत बड़े बड़े व्यवसायी होंगे, जो कौन सा ऐसा व्यवसाय किया Akhilesh यादव, मुलायम सिंह यादव ने कि आज उनका परिवार पूरा का पूरा जेट से
हम्म। हम्म।
तो फिर आप उनसे क्यों नहीं पूछते जिन्होंने कई सौ करोड़ रुपए का जेट प्लेन खरीद लिया, मकान बना लिया और इतना आय बढ़ती चली जा रही है, उनके सारे दोस्तों की आय बढ़ती चली जा रही है, वो
चलता है। मैं तो सबसे, मैंने कहा सबकी बात कर रहा हूं, सब जगह ये सिस्टम चल, मैंने कहा ना, आपने कहा तो वही,
हम्म।
पैसा कहां से आ रहा है?
वो तो बताया उन्होंने भाई कि इनका, इनके यहाँ भी ये सब चलता है।
अच्छा।
नहीं, वो वो आपकी व्यक्तिगत राय है।
मैंने कहा ना, एक आदमी नहीं कि मायावती को, नहीं नहीं,
सबसे बोल दिए क्या आप?
हमारे, मैं देखिए, मैं
व्यक्तिगत राय की बात नहीं मैं कर रहा हूँ।
सबसे भाई आप स्वीकार नहीं
मैं अपनी बात
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हर एक पार्टी में ये सिस्टम है।
देखिए अभी देखिए अभी श्रीवास्तव जी, अभी हमारे दोस्त जो है, क्योंकि अभी हमारे व्यक्तिगत हमारे संबंध भी हैं इनसे,
दिख रहा है, कोई छप रहा है, कोई छिप रहा है।
अच्छा।
मगर हमारे इनसे वैचारिक मतभेद, राजनीतिक मतभेद अलग है।
वो तो सबके होते हैं, जैसे राजनीति में यही तो दिक्कत है कि जनता के सामने लड़ाई है, बाकी सब मित्र हैं आपस में।
तो शमसी भाई से यहाँ पर अभी कोई ये कह दे कि आप शमसी साहब के खिलाफ बोल रहे थे और आप तो कहते हैं दोस्त हैं, तो मेरे भाई मैं उनके लिए कहना चाहूंगा कि हमारे वैचारिक राजनीतिक मतभेद नहीं मिलते।
अच्छा। अच्छा। हम्म। पर जय पर ये बात तो गड़बड़ है भाई, अनपढ़ आदमी बैठा है, ये बात तो
अच्छा एक भी सुनिए, देखिए सुनिए सुनिए,
अनपढ़
समझ में नहीं आई मेरे,
नहीं नहीं नहीं
बताइए,
देखिए,
ये
मैंने सुनिए,
देश
समझ में नहीं आई मेरी
एक बात
की नंबर वन
बात।
और सुनिए,
चला आ रहा है।
परिवारवाद पार्टी
एक बात एक बात और सुन लीजिए।
जी जी।
बीजेपी है।
अभी शमसी जी ने अभी
इतना परिवारवाद बीजेपी में किसी पार्टी में नहीं है।
अच्छा
अभी अभी शमसी
देखिए देखिए
ताकि भाई हुए है।
लिस्ट बहुत लंबी है।
आप, आपका बचाव करने आ गए,
जी
अभी शम
देखिए आपका
जी
अभी शमसी जी ने
बचाव करने
जी जी
अभी शमसी जी ने मेरी
देश के गृह मंत्री राजनाथ सिंह के
जी।
बात सुनिए, अरे तकी जी मेरी
बेटे पंकज सिंह नोएडा से बीजेपी के
ले पूरी
बात मे, मे,
विधायक है।
लिस्ट बता दी उनने।
मेरी बात नहीं नहीं
हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री पीके धीमन के
अरे सुन लिया भाई, लिस्ट है पूरी
नहीं वो वो तो आप अपनी
बेटे अनुराग ठाकुर भाजपा के सांसद हैं।
हमारे पास भी लिस्ट है भाई।
ये मानेंगे नहीं ना,
यूपी के पूर्व सीएम
जी।
ये ये मानेंगे नहीं तकी जी।
राजनाथ सिंह के बेटे।
मैं अभी एक लेटेस्ट बात मैं करूं, जो इन्होंने अभी आपसे एक शराब के ऊपर एक बात पूछी और मुझे लगा आप वो मिस कर गए, तो मेरा भी ये व्यक्तित्व, मेरी भी ये जो है वो राजनीतिक और मेरी भी एक जिम्मेदारी है व्यक्तिगत कि मैं उसका जवाब ये दे दूं कि जो ये शराब की बात कर रहे हैं, शायद ये भूल गए कि कोरोना काल में जिस तरह से लोग बिना ऑक्सीजन के, बिना दवाइयों के मर रहे थे, तब इस वक्त इनको शराब की दुकानें खोल करके और ये देश का और प्रदेश का राजस्व बढ़ा
हाँ हाँ हाँ। अच्छा सुन नहीं रहे थे जल्दी। हाँ। हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा।
नहीं,
रहे थे।
हाँ।
गुजरात में सौ लोग नकली शराब पीने से मर गए।
तो ये उस वक्त की बात नहीं करते हैं।
अच्छा।
और अब जब ये समय, ये असल में क्या होता है
नकली शराब पीने से सौ लोग गुजरात में मर
हाँ।
मैं आपको बताऊं,
गए, वहां कोई सीबीसीआईडी नहीं
ये सब
इनको
गई, वहां
शमसी भाई जवाब दीजिए भाई।
इनको एक
कोई जांच नहीं हुई।
नहीं, जवाब क्या दूं?
बीमारी, एक मैं मैं मेरी पहले बात सुनिए,
अभी आज तक के
हाँ।
मैं
शो में लोग शराब पी
जिनको, जिनकी
let me complete first.
Gujarat में आए,
आंखों से पानी मर
हाँ।
देखिए
अंजना ओम कश्यप के सामने
गया हो, जो
गौरव जी
शराब
बेशर्मी की बात ही
मेरी बात मेरी
पी के लोग टहल रहे थे।
कर रहे हो,
बात मेरी बात सुनिए,
जहां
उनके जवाब देने का
जवाब
शराब बैन है
कोई तुक ही नहीं
तकी भाई,
वहां
बनता ना।
मेरी मेरी बात
लोग टहल रहे।
तकी भाई
कौन कहता है
जो
नहीं नहीं आवाज
समय कमी, बारी बारी
आदमी
गुजरात में शराब बैन है?
से।
बहस हो रही, मेरी
जो
शराब
तकी
बात सुनिए।
बेचती है
आदमी
भाई, तकी भाई प्लीज,
नंबर दो की, बीजेपी
इनके
तकी भाई,
पैसा खाती है।
गठबंधन दल के नेता ओम प्रकाश
सुनिए बात,
तकी भाई प्लीज।
राजभर ने जब ये कह दिया कि अरे एसी से निकलिए,
देखिए इनको क्या है मैं बताऊं,
हाँ।
बीजेपी में
तो आज तक
इनको मैं मैं
भ्रष्टाचार में
ये बताएं भाई इनके
बताऊं
नंबर वन,
कोई नेता का भाई
इनको
तकी भाई दो मिनट अभी आखिरी लेता हूँ आपसे।
कि कोरोना काल में लोगों
परिवारवाद में नंबर वन,
गौरव भाई
ने कोई काम किया हो?
हाँ।
गौरव भाई इनको एक
डरपोक
आप बताएं ना, कोई
एक एक
नंबर वन,
Akhilesh यादव रोड पर आ गए हो,
एक मैं बताऊं,
विपक्ष को जेल में डालने के लिए
डिम्पल यादव आज चुनाव
इनको एक
हमेशा लगी रहती है।
लड़ने के लिए आ गई हैं, आप चले आए तो बताएं।
अल्जाइमर नाम की बीमारी है, इनके नेताओं को
अच्छा। अच्छा।
नहीं, हमारे
पार्किंसन अल्जाइमर है।
अच्छा, अंजाम में क्या होता है?
नेताओं को तो भाई जनता के बीच में रहने की बीमारी है, आपके बीच में है नहीं।
अल्जाइमर ये होता है कि जो अभी कहा हुई थोड़ी देर में भूल गए।
अच्छा।
आप तो हमेशा बस चुनाव आता
तो ये ये ये
हाँ।
है तो चुनावी परजीवी बन के निकल आते।
काला धन, नोटबंदी, जब ये कानून बनाते हैं तो जैसे जो ये कहते हैं ना बाबर अकबर की बात कि साहब बैठ करके एक बार फरमान अकबर का जारी हो गया, बाबर का डिक्टेटर, अब वो साहब लागू हो गया पूरे देश के अंदर, अमीर गरीब छोटा बड़ा सबके कंधे ऊपर डाल दिया।
हाँ। हाँ। अच्छा। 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 हम्म। अच्छा ठीक है।
और उसका आउटपुट क्या निकला, उसका बेनिफिट क्या मिला, आपने क्या देखा?
हम्म। हम्म।
शून्य।
हम्म।
आपने देखा कि कुछ भी नहीं।
हम्म।
और उसके बाद ये भूल गए और ये आगे की बातें शुरू कर देंगे।
अच्छा।
तो ये पीछे की बातें भूल जाते हैं, इन्होंने क्या किया, क्या बोया, क्या काटा। अभी आपने देखिए भ्रष्टाचार की बात करते चले आ रहे हैं।
हम्म।
अभी हाल ही में आप देख लीजिए, तमाम न्यूज़ चैनलों ने चलाया कि इनकम टैक्स में एक बहुत बड़ा घोटाला हुआ, सारे अधिकारी उसके अंदर भ्रष्ट पाए गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये बताइए कि लखनऊ के अंदर बैठ करके जो बड़े-बड़े अधिकारी हैं और जब वो भ्रष्टाचार में लिप्त होते हैं तो जाहिर सी बात है उन्हें कहीं ना कहीं पुश्त पनाही है ना किसी पार्टी की।
हम्म। हम्म।
ऐसा कैसे कर सकता है कि इसकी हिम्मत, अब वो जो भी है, भाई
अब भाजपा का ही दिखा उनसे भ्रष्टाचार कर लो। अरे भाई मीसम भाई
अरे दिनेश खटिक ने आरोप
भाई ज़ाहिर सी बात है
जी जी
लगाया था कि
कि जिस सरकार में हो रहा है
अच्छा
अलग अलग संस्थानों में
और अब ये अब ये विदेश से बड़े बड़े
बड़े हास्यास्पद
सबसे
उद्योगपति
हास्यास्पद बयान।
जी
पूंजीपति बुला रहे हैं।
सबसे बड़े आईएएस
अरे दिनेश
2000
जो हैं,
खटिक इन्हीं के इन्हीं के मंत्री हैं
जी
2012 में जो सरकार बनी थी 17 में उखाड़ने के बाद
दिनेश खटिक, जिन्होंने इन्हीं सरकार पे बीजेपी पे आरोप लगाया था
अब सुनिए, अब
है
कि
ये ये
हाँ
तबादलों
हमें मालूम है,
दोबारा से आ नहीं रही है।
को लेके पैसा की लेन देन हो रही है बीजेपी के अंदर।
ये आपको मैं बताऊँ,
हाँ
एक आईएएस का नाम मैं बताना चाह रहा हूँ।
ये 10-15 साल के बाद अगर ये फिर भी सरकार में रहे तो इनको 2012 इनकी नसीब से, इनकी ज़िंदगी से नहीं निकलेगा।
जी अच्छा।
अरे वो काला दिन था,
ये हमेशा
अच्छा
वो उत्तर प्रदेश के लिए काला दिन था
2012 अरे 2022 चल
हाँ
जब जब जो है Akhilesh यादव जी ने सत्ता संभाली थी
रहा है 10 साल बीत गए 2022 की बात करिए।
हाँ
आपने जो रोडें बनाई थी
और उसके बाद
मीसम भाई
लखीमपुर खीरी में, वो जनता
हाँ
नहीं, उसके बाद
वहाँ की हाथों से उखाड़ रही है,
मीसम भाई मीसम भाई,
उत्तर प्रदेश में
उसकी बात नहीं करेंगे।
अच्छा
जो इन्होंने अभी आपका पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बनाया था, उसमें दर्जनों गलत खामियाँ हैं।
दोबारा से समाजवादी पार्टी की सरकार आ नहीं रही है। तो ये छोटी छोटी चीजें, छोटे छोटे बातें, चुनाव आया
अच्छा
अभी पहली बरसात भी नहीं झेल पाया बेचारा कि वो टेढ़ा हो गया, उसका ज़िक्र नहीं करेंगे।
तो अब परिवार के लेके भाभी को जिताना है, मुलायम सिंह यादव को श्रद्धांजलि देना है।
ये बात करेंगे चाचा भतीजे की,
अरे Akhilesh यादव को काम पे ना वोट मांगना चाहिए,
हम्म
Akhilesh यादव जी की, परिवारवाद की 2000 इनको ऐसे जख्म दिए हैं,
क्यों नहीं करते भाई? आप भी तो ऐसे ही बात कर रहे हैं। आप आप जख्म
हाँ
इनके ऐसे तीर लगे हैं
नहीं दिए हैं, ये
हाँ
कि ये भरते ही नहीं। ये जनता को अपनी बात बताने से पहले थोड़े से देखो,
संस्कार के विरोध है। समाजवादी पार्टी
हाँ
भैया चाचा भतीजे ने हमें बर्बाद कर दिया।
वो पार्टी है कि आज जिनके गुंडे,
अरे भतीजा
अच्छा क्या
आज जिनके गुंडे,
तो ये
बात कर रहे हैं आप?
जिनके नेता
गुंडा बोल रहे हैं इनको आप, ये क्या तरीका
तरीका क्या है बात करने
कस्टडी में है
है शमसी भाई,
का?
और समाजवादी पार्टी लगातार
गुंडा क्या बोल रहे हैं आप?
बिल्कुल निराधार।
गुंडों को
अच्छा
और मैं आपको एक चीज और बता दूँ,
बढ़ाने का काम करती थी।
हाँ
मैं आपके ज़रिए आपके दर्शकों को बता दूँ,
समाजवादी पार्टी किस तरीके से, किस तरीके से
हाँ
जितने भी दर्शक आपके सुन रहे हैं गौरव जी,
अपराध कर रही थी,
हाँ
अब इनके नेता टोपियों से बड़ा चिढ़ते थे,
सबको सुन रहे हैं। अरे
अच्छा
अब इनके नेता स्वयं टोपियाँ लगाए टहल रहे हैं,
ये टोपी
अच्छा
समझ रहे हैं?
राष्ट्रभक्ति की है और
और ये मालूम
राजभक्ति है
वो टोपी गुंडों की हुआ
ये
लो
करती थी, पहचान होती
ये
बताए।
थी, जिसको मोदी जी ने कह के उतरवा दिया, अब इन्होंने लगाना छोड़ दिया है।
सुनिए सुनिए ना, ये सुनिए क्या, नाथू राम नाथू राम गोडसे की टोपियाँ, ये नाथू राम गोडसे वाली टोपियाँ,
पचासों कार्यक्रम में ये टोपी लगा के पहुँचते थे, पचास कार्यक्रम में
अच्छा
जिना वाली टोपियाँ,
आपके डिबेट में भी टोपी
तकी भाई टोपी रखे
हिटलर
ये लगाते थे,
हुए
वाली टोपियाँ लगाते हैं, है ना?
लेकिन जब जनता ने कहा कि ये गुंडों की टोपी है, ये गुंडों की टोपी है, माफियाओं की टोपी
और हमारी टोपियों पर एतराज करते हैं गौरव जी, विधानसभा में बैठ के कहते हैं ये
मीसम भाई, अरे
है, तो इन्होंने टोपी उतार
लाल टोपी
मीसम भाई
दिया।
वाले, है ना?
तकी
लेकिन मोदी जी ने इस टोपी को
अरे टोपियों का चलन तो हमारे
चल ठीक है, चल
सम्मान दिया,
राज्य अध्यक्ष ने चलाया।
ठीक है।
ये
अरे एक, एक
हाँ,
राष्ट्रभक्तों की टोपी है,
बार, एक बार, एक
ये
ये हिंदुस्तान में
महत्वपूर्ण बात है शमसी
देखिए,
राष्ट्रभक्तों की पहचान है,
भाई, शमसी भाई,
देखिए
इसलिए
शमसी भाई,
ऐसा है,
ये टोपी सर पे लगाई
शमसी भाई,
देखिए गौरव भाई,
जाती है और मीसम साहब ने टोपी
हाँ
हम हारे,
उतार दिया।
जी
हम एक्सेप्ट करते हैं, हम हारे, फिर लड़ेंगे।
जी अच्छा
हम प्रदेश में दिखाई दे रहे हैं।
जी
2022-24 के चुनाव में जब ये हारेंगे तो ये
जी
हाँ, ख्वाब
दिखना बंद हो जाएँगे।
अच्छा
आप समझिएगा,
देखना अच्छी बात है,
पर मीसम भाई,
2027 में हारेंगे,
लेकिन जो राजनीतिक
तकी भाई, एक मिनट,
मीसम
आदमी होता है
प्रदेश से
भाई से
वो
गायब हो जाएँगे।
एक मिनट, एक मिनट,
ख्वाब नहीं देखता।
इनको आपको माइक्रोस्कोप से देखना पड़ेगा, टेलीस्कोप से, कहिए
राजनीति में ख्वाब नहीं देखा जाता,
अच्छा
कहाँ गए ये टोपियाँ,
राजनीति में ख्वाब नहीं देखा जाता,
हाँ
टोपियों समेत गायब हो जाएँगे।
ख्वाब सोए हुए लोग देखते हैं,
गौरव जी, इनका कहीं नजर नहीं आएँगे।
अच्छा अच्छा टोपी, अच्छा टोप, ठीक है, ठीक
जागते हुए लोग।
जनता इनसे एकदम समझ
है मीसम भाई
अरे टोपी तो मुलायम सिंह यादव ने पहनी थी, जो मुल्ला मुलायम सिंह यादव कहलाए थे।
लीजिए कि त्रस्त हो चुकी है। मैं तो जहां जहां जाता हूं वहां वहां
जी
टोपी का खेल तो मुलायम सिंह यादव ने शुरू किया था।
मैं पूछता हूं तो जनता इनसे बहुत त्रस्त हो गई
जी
टोपी पहन के मुल्ला बन गए थे
है। और तो ये
जी
मुसलमानों को बहलाने के लिए, मुसलमानों को बहकाने के लिए,
ये जिस
अच्छा
और उसके बाद राजनीति किया, कार सेवकों पे गोली
जिस जिस कम जिस जिस
हम्म
चलवाई, आज तक माफी मांग रहे हैं।
जिन लोगों की ये बात कर रहे हैं,
किस तरीके से इनके,
अच्छा
इनके नेता उनको को महापुरुष मान चुके हैं।
इनके काम अगर गिनाने लग जाएं तो आपको पता है कि जनता लगातार, और
तो ये, ये
अच्छा ये जी ठीक है, ठीक है, ठीक है,
अखिलेश यादव आज तो इनको नैतिकता के नाम पे इस्तीफा दे देना चाहिए था।
अखिलेश यादव जी को तो
चलो ठीक है।
लगातार पांच
आप सभी
जितना
चुनाव हार चुके हैं,
मेहमानों का इस
कोसे उतना ही हम प्रदेश
पांच चुनाव हार चुके हैं,
ठीक है, ठीक है,
में पूर्ण बहुमत से आएंगे जितना ये राष्ट्रीय अध्यक्ष।
ठीक है, आप सभी मेहमानों इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
पांच चुनाव हारने के बाद भी राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हुए हैं।
तो यहाँ पर चर्चा थी कि उपचुनाव में क्या होगा। अखिलेश यादव और शिवपाल सिंह यादव यहाँ पर एक हो चुके हैं।
राष्ट्रीय से इस्तीफा दे देना चाहिए अखिलेश यादव।
मैनपुरी का समीकरण बदलेगा या पुरानी परंपरा चलती रहेगी? खतौली में क्या होगा, रामपुर में क्या होगा? क्या वहां पर रामपुर लोकसभा उपचुनाव जैसी ही परंपरा चलेगी, आजमगढ़ जैसा हाल होगा? यहाँ पर समाजवादी पार्टी अपनी प्रतिष्ठा को बचा पाएगी? Nikaaye Chunav भी आने वाले हैं, साथ में आने वाले हैं 2024 के चुनाव भी। पर यहाँ पर जैसे जैसे हमने देखा चर्चाएं हो रही है, इन चर्चाओं के बीच चुनावी मोड तो बहुत नजर आ रहा है। टोपी की बात भी हो रही है और सरकारों की बात भी हो रही है, पर बात एक ही नहीं हो रही है, वो हो रही है जनता की, कि जनता के मुद्दे कहाँ जाएंगे, जनता के लिए संघर्ष कौन करेगा, धरातल पर कौन उतरेगा, जनता की बात कौन करेगा, ये अब तक किसी भी पार्टी प्रवक्ता ने नहीं कहा। आरोप प्रत्यारोप आसान है, आरोप प्रत्यारोप जरूरी है, पर साथ ही साथ जनता की जरूरत भी जरूरी है। अगर जनता के मुद्दे उठाएंगे, धरातल पर संघर्ष करेंगे तो ही बदलाव होगा, नहीं तो जो परंपरा फिलहाल चल रही है वही चलती रहेगी। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।